जैसा कि हम लोग का लास्ट क्वेश्चन था, प्रतिरोध का मात्रक क्या होता है, तो प्रतिरोध का मात्रक क्या होता है, ओम होता है। हमने ये क्वेश्चन कर लिया था और बोला था कि आज एक सौ ही क्वेश्चन रहने देते हैं। टोटल इसमें पाँच सौ कुछ पाँच सौ साढ़े पाँच सौ प्लस क्वेश्चन थे, इसलिए हमने इसको सौ एक सौ एक क्वेश्चन करा के ही छोड़ दिया था। ठीक है, आज हम ये टोटल क्वेश्चन को जितना भी साढ़े चार सौ प्लस क्वेश्चन है इस पूरे वीडियो में समेटने का प्रयास करेंगे। ये बेसिक Knowledge Of Electricity का चैप्टर है, तो आप लोग अच्छे से साढ़े चार सौ क्वेश्चन करने के लिए रेडी हो जाइए। और साथ ही साथ आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करते रहिएगा। पीडीएफ के लिए टेलीग्राम से जुड़ जाइए, टेलीग्राम पे आपको संपूर्ण पीडीएफ इसका मिल जाएगा। ठीक है, बेसिक Knowledge Of Electricity का, और बारी बारी से आप लोग आंसर का जवाब भी देते, क्वेश्चन का जवाब भी देते चलिएगा। ठीक है, एक सौ दो नंबर प्रश्न देखिए, लंबी संचालन लाइनों में वोल्टेज डैश में मापी जाती है। जब लंबा कहीं से कहीं जाना हो, एक जगह से दूसरी जगह जाना हो, तो उसमें हम वोल्टेज किस रूप में मापते हैं, तो उसमें माइक्रो वोल्ट के रूप में वोल्टेज मापेंगे। किसके रूप में? आ, उसमें माइक्रो वोल्ट के रूप में मापेंगे या किलो वोल्ट के रूप में मापेंगे, तो उसे हम लोग किलो वोल्ट के रूप में मापेंगे। ठीक है, माइक्रो नहीं किलो हो जाएगा यहाँ पे। चालक की लंबाई बढ़ने से प्रतिरोध क्या होता है? देखिए, जब भी चालक की लंबाई बढ़ी उसका प्रतिरोध भी बढ़ जाएगा। चालक की लंबाई पर, चालक के अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल पर, इन सब पर निर्भर करता है प्रतिरोध, तो ध्यान रखिएगा चालक की मोटाई पर। ठीक है, अगला प्रश्न आपके सामने है, चालक के अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल बढ़ने से प्रतिरोध क्या होगा? जस्ट अभी मैंने बताया कि चालक का अनुप्रस्थ काट का अगर क्षेत्रफल क्या हो रहा है कि क्षेत्रफल बढ़ जा रहा है तो प्रतिरोध क्या हो जाएगा, घट जाएगा। जैसे अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल बढ़ेगा प्रतिरोध आपका क्या हो जाएगा, घट जाएगा। और चालक का विशिष्ट प्रतिरोध किस पर निर्भर करता है? तो जो चालक का विशिष्ट प्रतिरोध होता है चालक के पदार्थ पर, पदार्थ कैसा बना हुआ है इस पर डिपेंड करता है चालक का प्रतिरोध। आगे देखते हैं, सौ वोल्ट के विभवांतर पर किसी चालक में अगर छः एम्पेयर की विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है तो खर्च हुई शक्ति का मान बताना है। देखिए आपका P बराबर क्या होगा ये आपको दिखा, दिखाना है। ठीक है, खर्च हुई शक्ति का मान आपको बताना है, तो P बराबर क्या होता है ये आपको बताना है। देखिए ध्यान से देखिएगा, आपको कह क्या रहा है, आपको कह रहा है सौ वोल्ट आपको दे दिया गया है, उसके बाद छः एम्पेयर की धारा दे दिया गया है। ठीक है, P निकालना है आपको, शक्ति निकालना है, खर्च हुई शक्ति, तो क्या होता है V into आई होता है। P बराबर V into आई, यानी कि गुना करिएगा तो कितना आ जाएगा, छः सौ वाट आ जाएगा। ठीक है, छः सौ वाट ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। आगे देखते हैं, डेढ़ ओम के प्रतिरोध वाले डेढ़ सौ वोल्ट, डेढ़ ओम परि-, परिपथ में डेढ़ सौ वोल्ट लगाया गया, तो प्रतिरोध द्वारा शक-, मतलब खर्च की गई शक्ति बताना है। तो देखिए शक्ति कितना खर्च किया गया ये आपसे पूछा जा रहा है। तो जैसे इस तरीके का प्रश्न आपको दिखे तो यहाँ पे क्या है, क्या रहा है, कह रहा है आपका डेढ़ सौ वोल्ट है, कितना है, डेढ़ सौ वोल्ट है। क्लियर है दोस्त, डेढ़ सौ वोल्ट।
उसमें से कह रहा है आपका कि वन पॉइंट फाइव ओम वाले प्रतिरोध, तो आई बराबर क्या होता है, आई बराबर भी बटा आर होता है, तो भी बटा आर यहाँ पे कर देंगे, ऊपर में क्या हो जाएगा, ये दशमलव हटेगा तो ये जीरो यहाँ पे उतरेगा, ठीक है। कितना मरतब में कट रहा है आप पहले ये बताइए हमको, कितना मरतब में कट रहा है, तो आपका दस मरतब में कट रहा है। तो देखिए इस तरीके से बनाइएगा तो ये आपका किसका मान निकल जा रहा है, तो ये आपका आई का मान निकलेगा। किसका मान निकलेगा, I is equal to कितना हो जाएगा आपका, एक सौ हो जाएगा। कितना हो जाएगा, <clears throat> एक सौ हो जाएगा, एक सौ आपका एम्पियर हो जाएगा। तो एक सौ एम्पियर जब यहाँ से निकल गया तो शक्ति ज्ञात करना है आपको। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हम छः नंबर प्रश्न में आई का मान दिया हुआ था और भी का मान दिया हुआ था। अब वही हम यहाँ पे सौ एम्पियर आपको पता चल चुका है, तो आई का मान पी बराबर क्या डालेंगे, वी आई कर देंगे। पी बराबर क्या हो जाएगा, वी आई। तो पी बराबर शक्ति निकालना है, पी बराबर क्या हो जाएगा, सौ वी आई। भी का मान कितना है, भी का मान आपका दे दिया हुआ है आपका पंद्रह, ठीक है, एक सौ पचास दे दिया है, ठीक है दोस्त। क्या हो जाएगा यहाँ से आपका, बिल्कुल सही है, पी बराबर क्या हो जाएगा, वी आई हो जाएगा। हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, पहले आप लोग ये कंफर्म करके बताइए। वी आई हो जाएगा तो पंद्रह यहाँ से, यहाँ से कितना हो गया, यहाँ से देखिए इसको ऊपर कर देते हैं प्रश्न को। प्रतिरोध द्वारा खर्च की गई शक्ति आपसे पूछा जा रहा है, ठीक है। यहाँ पे पी बराबर यहाँ पे हम लिखेंगे पी बराबर आपका क्या हो जाएगा, वी आई। क्लियर है दोस्त। यहाँ से कितना है, पंद्रह सौ वोल्ट यहाँ पे है, और ये देखिए डेढ़ ओम के प्रतिरोध वाले परिपथ पे लगाया गया है, तो यहाँ आई का मान क्या हो जाएगा, आई का मान आपका आ जाएगा एक सौ, ठीक है। डेढ़ डेढ़ गुने एक सौ is equal to एक सौ पचास वोल्ट, आई का मान कितना आ जाएगा एक सौ पचास। लेकिन यहाँ पे प्रतिरोध द्वारा शक्ति पूछ रहा है, तो आई भी का मान हो गया आपका कितना, एक सौ पचास गुने डेढ़ सौ कीजिएगा तो पंद्रह हज़ार यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। कितना आ जाएगा, पंद्रह हज़ार आ जाएगा। हेलो दोस्तों, तो चलिए इसको सॉल्व कर रहे थे हम लोग, तो इसमें है कुछ डाटा मिक्स मिसिंग हमको मिसिंग लग रहा है, ठीक है। इसका आंसर जो है हम बता देते हैं, आंसर दिया हुआ है पंद्रह सौ वाट, लेकिन हमको यहाँ पे कुछ डाटा जो है मिस लग रहा है, ठीक है। अगर आप इसका सॉल्यूशन बेहतर तरीके से जानते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम पर जुड़ गए, वहाँ पे आप इसे सेंड कर सकते हैं। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। एक पंद्रह सौ वाट के हीटर द्वारा चार घंटे चलने पर खर्च की गई ऊर्जा पूछा जा रहा है। देखिए पंद्रह सौ वाट का हीटर है, कितना देर चल रहा है, चार घंटे चल चल रहा है। तो यहाँ पे दिया गया है आपको, यहाँ पे पंद्रह सौ वाट दे दिया गया है, यानी पी का मान दे दिया गया है आपको, और उसके बाद चार घंटे चला रहा है, तो आपसे पूछा जा रहा है कितना यूनिट जो है खर्च किया जाएगा, ठीक है। अब देखिए ध्यान से, इस तरीके का जब भी प्रश्न आए आपको तो यहाँ पे पहले क्या निकाल लीजिएगा, आप एक फार्मूला जानते हैं, पी बराबर क्या होता है, डब्लू बाई टी होता है। तो डब्लू क्या हो गया आपका यहाँ पे, डब्लू यहाँ पे डब्लू बराबर क्या होता है, एफ एस बाई टी होगा, या पी बराबर क्या होता है, वी आई होता है, पी बराबर वी आई भी होता है। तो यहाँ पी दे दिया है आपको, पूछा क्या है आपका किसका है, मतलब चलने पर खर्च की गई ऊर्जा निकालना है आपको, एनर्जी निकालना है, ठीक है। तो जब भी इस तरीके का प्रश्न है तो आप इसे कैसे सॉल्व कीजिएगा, ध्यान दीजिएगा आप लोग, ठीक है। यहाँ पंद्रह सौ वाट दे दिया गया और चार घंटे चल रहा है, कितना घंटे चल रहा है, चार घंटे। तो एक घंटे का आप निकाल लीजिएगा यहाँ पे कितना हो जाएगा, तीन सौ पचास हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, तीन सौ पचास, ठीक है। यानी कि सात सौ, सात सौ का आधा कितना, साढ़े सात सौ, साढ़े सात सौ का आधा तीन सौ पचास नहीं होगा, इसको चार से भाग देंगे तो चार तेईस बारह और तीन जीरो बीस, सात चौका अट्ठाईस, पाँच तीन सौ पचहत्तर आ जाएगा। तीन सौ पचहत्तर आप कित क्या आ जाएगा, तीन सौ पचहत्तर वाट आ जाएगा, ठीक है। एक घंटे में कितना, तीन सौ पचहत्तर वाट आपका एक ले रहा है। एक फार्मूला जानते हैं, एनर्जी इज इक्वल टू यानी कि खपत की गई ऊर्जा इज इक्वल टू क्या होता है, पी इंटू टी इंटू मतलब पी इंटू क्या होता है, आ, ये होता है पंद्रह सौ गुने चार बटा एक हज़ार, ठीक है। ये आपका कितना मरतबा में कट जाएगा, ये तीन मरतबा में कट जाएगा, ये कितना मरतबा में कट जाएगा, ये आपका दो मरतबा में कट जाएगा, ठीक है। ये कट जाएगा आपका दो मरतबा में, यानी तीन गुना छः कितना हो जाएगा एनर्जी आपका छः यूनिट हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। देखिए दिमाग तो लगाना पड़ेगा इस तरीके के प्रश्न को बनाने में, चूँकि नोमेरिकल है, नोमेरिकल फंसाता है, इसलिए हर एंगल से सोचना पड़ना, हर एंगल से सोचना पड़ता है। आंसर केवल बताना रहता तो हम आंसर बता के निकल जाते हैं। अब देखिए एक हज़ार वाट की जो है विद्युत इस्त्री द्वारा खपत की गई ऊर्जा 500 वाट की विद्युत इस्त्री द्वारा खपत की गई ऊर्जा से क्या होगी। देखिए जो एक हज़ार की विद्युत इस इस्त्री जो होगी वो ज़्यादा मतलब एनर्जी लेगी, ज़्यादा एनर्जी कंज्यूम करेगी, और 500 वाट वाली कम इसके अपेक्षा अधिक करेगी, तो क्या हो जाएगा, 109 का आप लोग जवाब दीजिए क्या हो जाएगा, अधिक, ठीक है ना। 500 वाट की विद्युत इस्त्री द्वारा खपत की गई ऊर्जा क्या हो जाएगी, 500 वाट की विद्युत मतलब इसके द्वारा खपत ऊर्जा अधिक हो जाएगी, ठीक है। मतलब यहाँ पे क्या हो जाएगा, 500 वाट वाली इसके अधिक खपत करेगा, ठीक है। उल्टा आपका यहाँ पे रिलेशन दिख रहा है। अब देखना है अगला प्रश्न आपको कि 200 वाट और 500 वाट के समान वोल्टेज वाले लैंपों में से अगर 200 वाट के लैंप का प्रतिरोध क्या होगा। तो देखिए 200 वाट और 500 वाट के में से 200 का प्रतिरोध पूछ रहा है, तो प्रतिरोध इसका क्या होगा, तो प्रतिरोध आप लोग जानते भी है, इसका क्या प्रतिरोध होता है, अधिक होता है। 200 वाट वाले का अधिक होगा और 500 वाट वाले का आपका कम होगा। अगला प्रश्न आपके सामने इलेवन नंबर है, एक सौ ग्यारह नंबर। दो सौ दो सौ वाट के पाँच का पाँच लैंपों को पचास पैसे पर किलोवाट की दर से चार घंटे तक खपत की गई है एनर्जी उसका, ठीक है। तो इसको आप निकालिएगा तो कितना आ जाएगा, देखिए 200 वाट का पचास पैसे की दर से चार घंटे तक चलाया जा रहा है, कितना है, दो लैंप यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। अब दो लैंप कितना घंटे चलाया जा रहा है, चार घंटे चलाया जा रहा है पचास पैसे से, तो एक घंटे में कितना आठ आना, तो दो घंटे में एक रुपया, तो चार घंटे में कितना रुपया हो जाएगा, दो रुपया हो जाएगा ना, हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी बहुत ईजी सवाल है था।
आगे देखिए, न्यूमेरिकल का सवाल बहुत ही मज़ेदार होता है, इसलिए अच्छे से इसे कवर अप करते चलिए। एक उपभोक्ता जो है दैनिक चार घंटे के लिए एक सौ वाट के पाँच बल्ब पाँच लैंप जो है ना दो घंटे के लिए और फिर 125 वाट के एक टेलीविज़न को एक घंटे के लिए और 500 वाट की एक विद्युत इस्त्री का उपयोग करता है। चालीस पैसे प्रति यूनिट की दर से कुल लोड ऊर्जा का वहन करता है। तो देखिए बताना है आपको सौ वाट के दर से कितना है, दो घंटे, कितना घंटा चला, दो घंटे ये चला। और टोटल का यहाँ पे क्या निकालना है आपको, यानी दैनिक खर्च निकालना है। चार घंटे के लिए सौ वाट के लैंप दो घंटे चला, एक सौ पच्चीस वाट का एक टेलीविज़न चला एक घंटे के लिए, और पाँच सौ वाट की एक विद्युत इस्त्री चला एक घंटे के लिए चला, ठीक है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे दो घंटा, एक घंटा, तीन घंटा, एक घंटा, चार घंटा टोटल हो गया, और चालीस पैसे पर यूनिट की दर से चला, तो चार घंटा आपका चला है, ठीक है, और चालीस से पैसे पर यूनिट की दर से चला है, तो आपका क्या हो जाएगा, चार गुने चालीस हो जाएगा, बटा सौ कर दीजिएगा, चूँकि रुपया में आपका दिया गया है, तो चार चौका सोलह कितना हो जाएगा, चार एक घंटे तक चल रहा है कि तीन घंटे चल रहा है, दो घंटे ये चल रहा है, उसके बाद एक घंटे टेलीविज़न, एक घंटे यहाँ पे पाँच सौ वाट की विद्युत इस्त्री चल रही है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा आपका, यहाँ पे चालीस पैसे प्रति यूनिट की दर से आपका प्रतिदिन के कुल लोड का ऊर्जा व्यय बताना है। तो प्रतिदिन का यानी कि चार घंटा ही आपका चल रहा है विद्युत इस्त्री, ठीक है, तो चार घंटा में कितना हो जाएगा, अकॉर्डिंग टू आपके माइंड के अनुसार तो एक रुपया साठ पैसा होना चाहिए, एक रुपया जैसे चालीस पैसे पर यूनिट है और आपका चार घंटे तक, चार घंटा ये हो गया, दो घंटा छः घंटा, ये सात घंटा, ये आठ घंटे टोटल हो गया हमारे हिसाब से, तो आठ चौका बत्तीस यानी कि तीन रुपया बीस पैसा हो गया, हो गया कि नहीं हो गया, तीन रुपया बीस पैसा। लेकिन आप जब ऑप्शन देखते हैं तो ऑप्शन में तीन रुपया बीस पैसा है ही नहीं। अब क्या करेंगे, तो देखते हैं चार घंटे के लिए सौ वाट के पाँच लैंप हैं, कितने घंटे के लिए, चार घंटे के लिए पाँच लैंप है, तो आपका यहाँ से कितना हो जाएगा टोटल, कितना यहाँ से होगा, यहाँ पे एक फार्मूला जानते हैं, P बराबर डब्लू बाई टी, डब्लू यहाँ पे सौ दिया है, डब्लू बाई टी हो गया, यहाँ पे चार दिया हुआ है, तो पच्चीस यहाँ से लिख सकते हैं P का मान, लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते, बिल्कुल लिख सकते हैं। आगे देखिए यहाँ वर्क हो गया, अब आगे देखते हैं, बना के देखते हैं इसके अकॉर्डिंग बनता है कि नहीं, फिर बाद में लास्ट सॉल्यूशन पे भी चलेंगे, फिर प्लस कर देते हैं। यहाँ पे देखिए दो घंटे के लिए 125 वाट, ठीक है, दो घंटे के लिए कितना है, 125 वाट है, तो इसको ही बटा दो करिएगा तो देखिए इस तरीके से बनेगा तो कुछ ज़्यादा ही आपको समय लग जाएगा। तो आप इसे बहुत ही ईजी तरीके से भी बना सकते हैं। कैसे, इसका ध्यान से आप लोग समझते चलिएगा, आपका बहुत ईजी हो जाएगा। चालीस पैसे प्रति यूनिट है, कितने पैसे प्रति यूनिट, चालीस पैसे हैं, यानी कि एक यूनिट का कितना रुपया लग रहा है आपसे, चालीस रुपया, चालीस पैसा लग रहा है, ठीक है। तो आपसे पूछा जा रहा है प्रतिदिन की कुल लोड का ऊर्जा व्यय बताना है। टोटल लोड पहले हमको ज्ञात करना है। टोटल लोड क्या है? सौ वाट का ये हो गया, सौ वाट का चार चार सौ वाट हो जाएगा, ये हो जाएगा एक सौ पच्चीस का वाट का एक सौ पच्चीस, चार सौ, एक सौ, पाँच सौ पच्चीस, और फिर पाँच सौ पच्चीस, पाँच सौ ये हो गया, तो पाँच सौ पच्चीस, पाँच सौ कितना हो जाएगा, दस सौ पच्चीस हो जाएगा कि नहीं है। टोटल आपका लोड इतना हो गया। और चल कितना घंटे रहा है, चल कितना घंटे रहा है, चार घंटे के लिए ये चल रहा है, ठीक है, ये चार घंटे के लिए चल रहा है, तो कुछ ज़्यादा ही हो जाए, चार सौ एक पाँच, ठीक है, चार घंटे के लिए चल रहा है, चार दो घंटे के लिए चार दो छः और दो आठ, आपका आठ घंटे चल रहा है, ठीक है। और कितने पैसे के हिसाब से, चालीस पैसे प्रति घंटे के हिसाब से, और रुपया में हमको बदलना है तो आपका बटा सौ कर लीजिएगा, काट देते हैं इसको, क्या करेंगे, इसको दो मरतबे में कटेंगे, इसको पाँच मरतबे में काटेंगे, फिर इसको काटो, ये काटोगे इसको तो आपका पाँच दूनी दस, दो सौ पाँच आ जाएगा, क्लियर है। फिर इसको काटो, ये चार आ जाएगा। अब काटोगे तो आ जाएगा आपका कितना आ जाएगा, पाँच चौका बीस, पाँच, और आप कितना आ जाएगा, इक्यावन, ठीक है, इक्यावन पॉइंट समथिंग आ रहा है। फिर भी आप देख रहे हैं यहाँ से ये टोटल आपका यहाँ पे रुपया नहीं फाइंड हो पा रहा है। इस तरीके से हम लोग भी नहीं बना पा रहे। अब किस तरीके से बनाएंगे, अब ध्यान देने वाली बात है। एक और तरीका हम लोग उपयोग करके देखते हैं। यहाँ पे कह रहा है सौ वाट के पाँच बल्ब, अरे हम लोग पाँच बल्ब ले ही नहीं रहे थे, हम लोग चार बल्ब पे ही जा रहे थे, तो पाँच सौ वाट हो जाएगा यहाँ से, सौ सौ वाट का टोटल पाँच सौ, कितना घंटे, चार घंटे चला रहा है। उसके बाद दो घंटे के लिए एक सौ पच्चीस वाट का एक टेलीविज़न प्लस कर लेते हैं दो घंटे के लिए एक सौ पच्चीस वाट का। उसके बाद कह रहा है एक घंटे के लिए पाँच सौ वाट की एक विद्युत इस्त्री प्लस एक घंटे के लिए पाँच सौ, ठीक है। यहाँ से टोटल आपका यहाँ पे निकल जाएगा। अब देखिए पाँच दूनी चार यानी दो हज़ार प्लस यहाँ पे हो जाएगा अढ़ाई सौ, तो दो बाईस सौ पचास, उसके बाद पाँच सौ हो जाएगा यानी कि सत्ताईस सौ पचास, सत्ताईस सौ पचास बटे एक हज़ार, सबको बटा में एक हज़ार कर दो, ठीक है, तो सत्ताईस सौ पचास है, ठीक है, तो आपका आ जाएगा two point seven, two point seven five unit आ जाएगा, ठीक है, इतना यूनिट आ जाएगा। और कैसे कैसे आपका यूनिट का रेट है, चालीस पैसे है कि नहीं, तो चालीस से गुना कर देंगे, ठीक है, चार से गुना करोगे तो पाँच चौका बीस, सात चौका अट्ठाईस, दो तीस, उसके बाद चार दूनी आठ, तीन ग्यारह आ जाएगा। उसके बाद दो अंक पहले जीरो है, ठीक है, तो आपका क्या आ जाएगा, यहाँ पे कितना आ जाएगा, चालीस पैसे है, ध्यान दीजिएगा चालीस से पैसे, इसको फिर रुपये में बदलने के लिए सौ से भाग करेंगे, ठीक है, ये एक दशमलव इधर हटाएंगे तो एक जीरो तो यहाँ पे कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है। अब इसमें हम इसको रुपये में बदलने के लिए सौ से भाग दोगे तो वन पॉइंट वन आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा, बिल्कुल आ जाएगा। तो जब वन पॉइंट वन आ रहा है ये सत्ताईस दशमलव पाँच था, इसलिए ध्यान रखिएगा। तो आपका क्या आ जाएगा, वन पॉइंट वन रुपया आ जाएगा, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा, ठीक है। समझ में आया? एक बात बताइए, समझ में आया कि नहीं आया? समझ में नहीं आया तो एक बार और समझिए। सौ वाट के पाँच लैंप हैं, कितना घंटे चल रहा है? चार घंटे। तो सौ वाट के पाँच लैंप यानी कि पाँच सौ वाट हो गया, चार घंटे चल रहा है तो दो हज़ार हम इसको लिख सकते हैं, टोटल दो हज़ार यहाँ पे हो गया। आगे देखिए, जब यहाँ पे हम ये लिख दिए, हमारा डब्लू निकल गया दो हज़ार, ठीक है। अब देखिए उसके बाद सेकेंड वाला देखिए, दो घंटे के लिए एक सौ पच्चीस वाट का टेलीविज़न चल रहा है, तो दो घंटे के लिए है एक सौ पच्चीस वाट का है, तो एक सौ पच्चीस दूना तो दो सौ पचास, ठीक है। उसके बाद प्लस कर लेंगे, यहाँ पे आ, हमको निकालना है प्रतिदिन कुल शक्ति है ना, प्रतिदिन यहाँ पे आपका आ, निकालना है कि कुल शक्ति कितना कितना लोड है, पहले लोड हम ज्ञात कर लेंगे। उसके बाद पाँच सौ वाट की एक मतलब विद्युत स्त्री है, पाँच सौ जोड़ देंगे बटा सौ कर दीजिए, कितना किलोवाट आपका घंटा ये ले रहा है, यूनिट कितना है, पहले यूनिट निकाल लेते हैं। तो पाँच सौ दो सात सौ साढ़े सौ पचास और दो हज़ार सत्ताईस सौ पचास, कितना सत्ताईस सौ पचास बटे आपका क्या हो जाएगा सौ, एक हज़ार आ जाएगा, ठीक है। यूनिट निकलेगा यहाँ से, तो यहाँ से कट करके आ जाइएगा, एक जीरो से कट करके दो दशमलव सात पाँच आपका यूनिट आ गया। यहाँ पे ध्यान दीजिए दो दशमलव सात पाँच यूनिट, पर यूनिट का रेट क्या है, चालीस पैसे है, चालीस बटा सौ कर देंगे, दो बटा पाँच कर लो, ऊपर दो नीचे पाँच, कोई दिक्कत है तो बोलो। और देखो दो सौ पचहत्तर दूना क्या कितना होता है, दो सौ पचहत्तर दूना हो जाएगा पचहत्तर दूना डेढ़ सौ, दो चार पानी पाँच सौ पचास हो जाएगा। कोई दिक्कत है तो बोलो, है दिक्कत? और यहाँ पे दो अंक पहले दशमलव है तो दो अंक पहले दशमलव डाल देंगे, कोई दिक्कत है? और बटा पाँच से भाग दो दोगे तो एक दशमलव एक आ जाएगा, ठीक है, आपका राइट आंसर आ जाएगा एक दशमलव एक। अब इससे अच्छा कैसे समझोगे, समझ में आया? आगे देखते हैं, तीन ओम दो ओम पाँच ओम के तीन प्रतिरोध को बारह वोल्ट की बैटरी से श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है, तो तीन दो पाँच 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 दस, दस यहाँ पे ओम हो जाएगा टोटल। और बारह वोल्ट की बैटरी से जोड़ा परिपथ का कुल प्रतिरोध क्या हो जाएगा, दस ओम हो जाएगा, कोई दिक्कत है? यहाँ पे वोल्ट फालतू में दे दिया गया है। आगे देखो अगला प्रश्न है, छः ओम के तीन प्रतिरोधों को छः वोल्ट की सप्लाई से समानांतर क्रम में जोड़ा गया है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। कुल प्रतिरोध तो one by six plus one by six plus one by six, ठीक है, थ्री बाई सिक्स हो जाएगा तो वन बाई टू हो जाएगा, यानी कि टू हो जाएगा, टू ओम हो जाएगा। ऑप्शन नंबर आपका कितना, डी। आगे चलते हैं, बारह वोल्ट की सप्लाई के साथ चौदह ओम और छः ओम के दो प्रतिरोधों को समानांतर क्रम में जोड़ा जाता है, तो परिपथ का कुल प्रतिरोध, कोई दिक्कत नहीं है। एक बट्टा चौदह प्लस एक बट्टा छः, दोनों का एलसीएम बयालीस ले लेते हैं तो टोटल का बयालीस एलसीएम हो जाएगा। चौदह तिया बयालीस, सात छः बयालीस, सात तीन दस बटा बयालीस, यानी कि बयालीस बटा दस, चार दशमलव दो ओम, एक सौ पंद्रह का बी।
आगे देखो, अगला प्रश्न है सोलह नंबर कि जब एक उच्च प्रतिरोध को निम्न प्रतिरोध के साथ श्रेणी क्रम में जोड़ देते हो तो निम्न प्रतिरोध क्या होता है? तो मिश्रित प्रतिरोध निम्न प्रतिरोध से क्या हो जाएगा? अधिक हो जाएगा। जो मिश्रित प्रतिरोध होगा निम्न प्रतिरोध से अधिक हो जाएगा। अब देखो आगे कि साठ वाट सौ वोल्ट और सौ वाट सौ वोल्ट और दो लैंप जो है दो सौ वोल्ट की सप्लाई पर श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है तो दो लैंपों की धारा का मान पूछ रहा है। देखिए किसकी मान पूछ रहा है? धारा का मान कितना हो जाएगा? तो देखिए दोनों दोनों की धारा का मान क्या हो जाएगा? समान ही होगा, ठीक है? दोनों की धारा का मान समान होगा, ठीक है? आगे चलते हैं, क्योंकि आपका यहाँ पे क्या है, वोल्टेज समान है तो धारा समान, ठीक है? दोनों लैंपों की धारा क्या हो जाएगी? समान हो जाएगी। आगे देखो फिगर दिया गया है, बताना है चार प्रतिरोध वाले यानी कि समान प्रतिरोध वाले चार परिपथ इनमें से कौन सा सही दिखा रहा है। तो समान परिपथ के चार प्रतिरोध जुड़े हुए हैं समान मान में के, ठीक है ना। तो सबसे कम धारा प्राप्त करेगा कौन सा है जो सबसे कम धारा प्राप्त करेगा ये बताना है आपको। तो ए नंबर नहीं प्राप्त करेगा, बी नंबर भी नहीं, आपका ऑप्शन नंबर डी नंबर प्राप्त करेगा। समान धारा कौन प्राप्त करेगा? समानांतर क्रम में धारा समान और वोल्टेज क्या होता है? असमान। आगे देखते हैं, दस ओम, बारह ओम, चौबीस ओम के तीन प्रतिरोध अढ़ाई सौ वोल्ट सप्लाई के साथ समानांतर क्रम में जुड़े हो तभी विभवांतर का मान यानी भी का मान पूछ रहा है। कोई दिक्कत है? नहीं ना है। अब देखिए विभवांतर क्या होता है, हम लोग जानते ही हैं कि आपका श्रेणी क्रम में विभवांतर क्या होता है, समान होता है, धारा असमान होता है। समानांतर क्रम में सॉरी समानांतर क्रम में धारा क्या होता है, उल्टा बोल दिए हैं, ठीक है। समानांतर क्रम में जो धारा होता है, ठीक है ना, धारा असमान और विभवांतर क्या होता है, समान होता है। समानांतर क्रम में जुड़े हैं और प्रत्येक प्रतिरोध का विभवांतर का मान क्या होगा, विभवांतर समान, समानांतर क्रम में भी समान और समानांतर में भी समान और आई समान होता है श्रेणी में, ठीक है, याद रखिएगा। आई श्रेणी में 120 वोल्ट दिया गया है। अब इसमें क्या कीजिएगा, एक बटा आठ एक बटा आठ को जोड़ लीजिएगा, जो आएगा उसके बाद एक बटा नौ, जैसे कि हाँ एक बटा आठ प्लस एक बटा आठ यानी दो बटा आठ यानी एक बटा चार हो गया, प्लस आपका तीन बटा नौ यानी कि एक बटा तीन को जोड़ोगे तो क्या आएगा, बारह एलसीएम आ जाएगा नीचे, तो चार तीन सात बटा बारह, तो बारह बटा सात बटा क्या आ जाएगा, बारह आ जाएगा, ठीक है। क्या आ जाएगा श्रेणी क्रम में, सात बटा आपका बारह आ जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका डी हो जाएगा, सात बटा बारह आएगा। एक बार फिर से कर लेते हैं, क्या आ जाएगा, और एक बटा आठ एक बटा आठ यानी कि दो बटा आठ यानी एक बटा चार ये आ गया। उसके बाद ये इसको जोड़ोगे श्रेणी क्रम वाले को तो तीन तीन बटा नौ हो जाएगा, यानी कि <clears throat> आपका हो जाएगा एक बटा आपका क्या आ जाएगा, एक बटा आपका तीन आ जाएगा, ठीक है। अब ये देखिए चार को जोड़ो और तीन को जोड़ो, टोटल सात ही ना होगा, सात हो जाएगा, ठीक है। अब इसमें देखिए फिर सेम प्रश्न है तो इसको बना लीजिएगा, छोड़ देते हैं। अब देखिए विद्युत आवेश की इकाई क्या होती है, तो विद्युत आवेश की इकाई क्या होती है जानते ही हैं आप लोग, क्या होता है विद्युत आवेश की इकाई क्या है। तो 122 नंबर का प्रश्न आपको बताना है, विद्युत आवेश की इकाई क्या हो जाएगी, वोल्ट हो जाएगी, एम्पियर हो जाएगी, कुलम्ब हो जाएगी। आप लोग कमेंट करके बताइए क्या हो जाएगी विद्युत आवेश की इकाई, ठीक है। बहुत ईजी सवाल है, आप लोग बता दीजिएगा। अब यहाँ पे बताना है भी का मान आपसे पूछ रहा है। सौ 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 यहाँ पे रेजिस्टेंस दे दिया गया है। श्रेणी क्रम में दो रेजिस्टेंस है, यानी कि दो सौ रेजिस्टेंस हो जाएगा। श्रेणी क्रम में रेजिस्टेंस क्या होता है, जुड़ जाता है। उसके बाद देखिए वोल्ट दिया हुआ है आपका दो सौ पचास, तो दो सौ पचास बटा आपका क्या कर लोगे, किसका पूछ किसका रहा, पहले एक सेकेंड ये देख लेते हैं। रीडिंग टू का पूछ रहा है, ठीक है, रीडिंग टू का किसका पूछ रहा है, रीडिंग रीडिंग टू का पूछ रहा है और जुड़ा हुआ है श्रेणी क्रम में। तो हम एक चीज़ आपको बताए हैं, क्या बताए हैं आपको कि इसमें क्या होता है, इसमें जो है वोल्टेज यहाँ पे कह रहा है कि 100 वोल्ट है, ठीक है ना, 100 वोल्टेज वोल्टेज अढ़ाई सौ वोल्ट आपका जुड़ा हुआ है, ठीक है। और दूसरा रीडिंग का आपका मान बताना है कि इस पर कितना वोल्टेज आपका आ रहा है। देखिए पहले पर जाएगा तो इसका हंड्रेड मतलब रेसिस्टेंस के साथ इसका जो है वोल्टेज घटाएगा, क्योंकि इसमें धारा समान होता है श्रेणी क्रम में, हम लोग जानते हैं धारा क्या होता है, समान होता है, और वोल्टेज क्या होता है, असमान होता है। तो पहले पर कुछ घटाएगा, फिर दूसरे पर कुछ घटाएगा। तो पहले पर क्या घटाएगा, पहले पर आधा कर देगा, पहले पर आधा कर, आधा करेगा तो 120 वोल्ट ही आगे जाने देगा, तो 120, यहाँ पे 125, सॉरी 125 वोल्ट ही आगे जाने देगा। तो जब 125 वोल्ट आगे जाने देगा तो रीडिंग टू पे आपका कितना दिखेगा, 125 वोल्ट ही तो दिखेगा, ठीक है। आगे देखो चित्र नंबर चौथा है। देखिए इस तरीके के प्रश्न अब हम छोड़ के चलते हैं, क्योंकि 500 प्रश्न कुछ पाँच सौ प्लस क्वेश्चन है तो इसको बनाने में समय बहुत लगेगा, इसलिए इसे आप इसे आप खुद से बनाने का प्रयास कीजिएगा। एक विद्युत परिपथ में किसी जंक्शन पर धाराओं का बीजगणितीय योग जो हो, जोड़ जो होता है शून्य होता है। किसी बंद परिपथ में परिपथ के प्रत्येक भाग के प्रतिरोध और धारा की गुना का बीजगणितीय योग परिपथ में कुल विद्युतीय विद्युत वाहक बलों के बराबर होता है। तो इसको हम लोग क्या कहेंगे, तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, किरचॉफ्स का नियम कहते हैं। क्या कहते हैं, किरचॉफ्स का नियम। इसलिए हम बोले थे किरचॉफ्स का नियम आप लोग याद कर लीजिएगा, ठीक है। आगे देखिए व्हीट स्टोन ब्रिज कुछ इस तरीके से दिया गया है, तो इसका अनुपात पूछ रहा है, तो P बटा Q is equal to क्या होता है, आर बटा एस होता है। छब्बीस का क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। इससे भी क्वेश्चन बनता है। अब संतुलित व्हीट स्टोन ब्रिज के लिए एक्स का मान क्या हो जाएगा, तो अस्सी बटा एक्स बराबर चालीस बटा चार, यानी दस से कटता है तो आपका क्या हो जाएगा, आठ ओम हो जाएगा। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा आपका, डी हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा दोस्त, ऑप्शन नंबर बताइए, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, 127 का ऑप्शन नंबर डी। अब देखिए 128 नंबर, पानी से भरे बाल्टी में बिजली के दो तार डालने पर दोनों तार के पास बुलबुले बन रहे हैं, इसका अनुमान लगाते हैं कि सप्लाई कैसा है, एसी प्रकार का सप्लाई में आप अनुमान लगा सकते हैं। डीसी में आप अनुमान, सॉरी ये डीसी में डायरेक्ट करंट हो जाएगा, एसी नहीं हो जाएगा। क्या हो जाएगा ये, ये डीसी डायरेक्ट करंट में आप अनुमान लगा सकते हैं, ठीक है। एसी में आप अनुमान लगा ही नहीं सकते, अल्टरनेट करंट होता है। क्लियर दोस्त, आगे चले, आगे देखते हैं। किसी पदार्थ का रेजिस्टेंस कम होता है, यदि पदार्थ का रेजिस्टेंस कम कब कम हो जाएगा, जब मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या अधिक हो जाएगी तो प्रति, जो प्रतिरोध हो जाएगा वो कम हो जाएगा। अब एक मानक लंबाई की कॉपर तार के आयतन में बिना परिवर्तन किए उसकी लंबाई खींचकर तीन गुना कर दी जाए तो रेसिस्टेंस कितना गुना हो जाएगा, तो जब तीन गुना करेंगे तो रेसिस्टेंस नौ गुना हो जाएगा। एक कॉपर की तार जिसका व्यास जो है अन्य कॉपर की तार की अपेक्षा दोगुना करने जाए, दोगुना कर दी जाए तो करंट जो है प्रवाहित होने की क्षमता क्या हो जाएगी? देखिए करंट प्रवाहित होने की क्षमता भी दोगुनी हो जाएगी। जैसे ही उसका व्यास अगर आप दोगुना करते हैं अन्य की अपेक्षा तो इसकी जो करंट प्रवाहित होने की क्षमता भी दोगुनी हो जाएगी। आने वाली और जाने वाली करंट का गणितीय योग क्या होता है? तो आने वाली और जाने वाली करंट गणितीय जो क्या होता है, शून्य होता है, ठीक है। ये किरचॉफ्स का फर्स्ट रूल आपको हम पढ़ाए थे कि आने वाले करंट और जाने वाले करंट का बीच गणितीय योग क्या होता है, शून्य होता है। दूसरा नियम भी हम आपको पढ़ा दिए थे। दूसरा नियम क्या वो बताए थे कि वोल्टेज का जो ड्रॉप होगा गणितीय योग होगा ईएमएफ का गणितीय योग के बराबर होता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी दूसरा नियम भी हम बताए थे आपको। पहला, पहले रूल को जंक्शन रूल भी कहते हैं, ठीक है ना। आगे देखते हैं, धारा और प्रवाह जो है सत्यापित करने के लिए न्यूनतम आवश्यकता क्या होनी चाहिए? तो आपकी होनी चाहिए वोल्टेज और स्रोतक एवं चालक होनी चाहिए, ठीक है। न्यूनतम आवश्यकता ये होनी चाहिए। करंट की उपस्थिति का ज्ञान होता है, करंट की उपस्थिति का ज्ञान उत्पन्न प्रभावों से होता है। किससे होता है? उत्पन्न प्रभावों से। परमाणु के निम्न तीन प्रकार के कण पाए जाते हैं, प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन पाए जाते हैं। इसको भी बताना पड़ेगा, आप लोग कमेंट कर दीजिए। प्रतिरोध जो कि धारा के प्रवाहित होने के प्रतिकूल एक गुण है, वह निम्न में से किस पर निर्भर करेगा? तो किस पर निर्भर करेगा? वो करता है सभी पे। सामग्री तथा विशिष्ट प्रतिरोध अनुप्रस्थ करके क्षेत्रफल इसकी लंबाई। ये देखिए बहुत आप लोग बचपन से ही पढ़ते आ रहे हैं, तो इसको बताने की उतना डिटेल में ज़रूरी नहीं है। आवेशित परमाणु क्या कहलाता है? तो बताइए, जो भी आवेशित परमाणु होगा क्या कहलाएगा? आयन कहलाएगा। अब 100 वाट है, 200 लैंप का प्रतिरोध पूछ रहा है आपसे। देखिए यहाँ पे पी का मान दे दिया है 100 वाट और आपका भी का मान दे दिया है 200 वोल्ट। तो इस तरीके के प्रश्न को बनाने के लिए ईजी है आपका। क्या हो जाएगा इसका आंसर बताइए, आप लोग कमेंट करिए, आप लोग बना के बताइए क्या हो जाएगा। हम आंसर बता देते हैं, चार सौ ओम हो जाएगा। कितना हो जाएगा? चार सौ ओम हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आप, आप इसका आई का मान ज्ञात कर लीजिए, कितना हो जाएगा? आई का मान आपका यहाँ दो आ जाएगा, ठीक है। आई का मान जब दो आ जाए तो यहाँ से रेसिस्टेंस आप निकाल लेंगे, are is equal to क्या होता है, ठीक है, आर is equal we बराबर क्या होता है, I R होता है, ठीक है ना, I R होता है, R is equal to V into I हो जाएगा, यहाँ चार सौ हो जाएगा। प्रतिरोध के परम मान के लिए किस विधि का प्रयोग करिएगा? तो प्रतिरोध के परम मान के लिए व्हीटस्टोन सेतु का प्रयोग करिएगा। परिपथ में विद्युत शक्ति को किस रूप में व्यक्त किया जाता है? तो आपका ये वोल्टेज के धारा के गुना के रूप में, वोल्टेज के वर्ग के प्रतिरोध को विभाजित करने के लिए धारा के वर्ग के प्रतिरोध से गुना करने के लिए सभी में करेंगे, ऑप्शन नंबर डी। एक बिजली के लैंप को अगर 100 वाट 200 जो है वोल्ट के रूप में चिन्हित किया गया है तो फिलामेंट पर प्रतिरोध कितना दर्शाया जाएगा, ठीक है। तो आप देखिए यहाँ पे प्रतिरोध पूछ रहा है, आर का मान पूछ रहा है, तो वही 400 हो जाएगा, जो पिछला क्वेश्चन था उसी का ये रिपीटेशन कर दिया है। किसी परिपथ में प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा कौन सी होती है? तो देखिए परिपथ में जो प्रवाहित होने वाली मुक्त इलेक्ट्रॉनों की एक दिशा में संचालन होगी। कितना ईजी है बताइए। ओम का नियम किस पर लागू नहीं होता है? ओम का नियम किस पर लागू नहीं होता है? तो ओम का नियम डीसी सर्किट पे आपकी किस पे नहीं लागू होता है? सेमी कंडक्टर पे लागू नहीं होता, डीसी सर्किट पे भी लागू होता है। अगर देखिए अगर दो प्रतिरोधक समानांतर क्रम में जोड़ दिया जाए तो तुलनात्मक प्रतिरोध की मात्रा क्या हो जाएगी? तो क्या हो जाएगी? प्रत्येक प्रतिरोध से कम हो जाएगी। अब देखिए संधारित्र किसमें ऊर्जा रखता है? जो कैपेसिटर होता है किसमें ऊर्जा रखता है बताना है आपको। तो विद्युत स्थैतिक क्षेत्र में ऊर्जा रखेगा। कहाँ पे रखेगा?
विद्युत स्थैतिक क्षेत्र में इलेक्ट्रॉन वहन करता है, कितना इलेक्ट्रॉन वहन कर लेगा आपसे पूछा जा रहा है, तो एक यूनिट ऋणावेश वहन करेगा। अब देखिए एक ओम के तीन प्रतिरोध को समानांतर क्रम में जोड़ दिया जाए, ऐसे तीन संयोग को श्रेणी क्रम में जोड़ा जाए तब परिणामी प्रतिरोध देखिए एक एक बटा एक प्लस एक बटा एक प्लस एक बटा एक तीन हो जाएगा, यानी कि एक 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 तीन ही हो जाएगा। तो आपसे पूछ क्या रहा है कि फिर उसके बाद श्रेणी क्रम में ऐसे तीन प्रतिरोध को जोड़ेंगे तो श्रेणी क्रम में भी तीन और समानांतर क्रम में भी तीन आ जाएगा, ठीक है। तब परिणामी प्रतिरोध, अब परिणामी प्रतिरोध ज्ञात करना है आपको। परिणामी प्रतिरोध क्या हो जाएगा, तीन बटा तीन करिएगा तो आपका एक आ जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं, आपके घर में तीन बल्ब है साठ वाट के और चार बल्ब चार बल्ब पच्चीस वाट के, तीन बल्ब आपका चालीस वाट के लगे हुए हैं, रोजाना पाँच घंटे जलते हैं और बिजली की दर चालीस पैसे पर यूनिट है, तीस वही पिछला वाला सवाल, इसका टोटल पहले व्यय ज्ञात कर लीजिए कितना व्यय हो रहा है। आपके घर में तीन बल्ब साठ वाट के तो छत्तीस अठारह एक सौ अस्सी प्लस पच्चीस चौका सौ, उसके बाद चालीस थे एक सौ बीस और बटा एक हज़ार कर दीजिए। पाँच घंटे रोजाना चल रहा है ना तो गुने पाँच भी कर दीजिए, एक हज़ार कर दीजिए, ठीक है। तो जोड़िएगा तो क्या आ जाएगा इसका, एक सौ अस्सी प्लस दो सौ अस्सी और दो सौ अस्सी बीस यानी तीन सौ, तीन सौ एक चार सौ, चार सौ गुने पाँच सौ दो हज़ार, यानी कि दो आ जाएगा यहाँ पे दो यूनिट, दो यूनिट पर पर डे खत्म हो रहा है और चालीस पैसे के हिसाब से तो दो गुने चालीस गुने तीस कर दीजिए, ठीक है, बटा सौ कर दीजिए, रुपया में आ जाएगा। तो चार तीन बारह दूनी चौबीस रुपये आपका खपन खपत हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न आपके सामने है। से इस तरीके का प्रश्न कर चुके हैं। ये भी देखिए तीन ओम तीन प्रतिरोध दिया हुआ है, फिर उसके बाद समानांतर प्रतिरोध में जोड़ दिया गया, तीन प्रतिरोध के प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा का मान, तो ये निकाल लीजिए आप लोग, ठीक है, कैलकुलेट करके आप लोग निकाल लीजिए, इसका आंसर बता देते हैं, दस दस एम्पियर हो जाएगा। अब धारिता का मान मापने के लिए उपयोग किया जाता है, धारिता का मान मापने के लिए आपका शेयरिंग का उपयोग करते हैं, शेयरिंग सेतु का, ठीक है ना, शेयरिंग ब्रिज का उपयोग करते हैं। अब बताना है आपको एम्पियर सेकेंड किसका मात्रक होता है, बताइए एम्पियर सेकेंड किसका मात्रक होता है बताना है आपको। तो एम्पियर सेकेंड आवेश का मात्रक होता है, किसका, आवेश का। आगे देखना है कि किसी बल्ब पर 200 वोल्ट तथा 100 वाट लिखा हुआ है, तो ये बल्ब आ, का प्रतिरोध क्या हो जाएगा, तो आर का मान पूछ रहा है, तो देखिए जस्ट इस तरीके का क्वेश्चन कर चुके हैं तो इसको दोबारा रिपीट कर दिया गया है। आगे देखते हैं, अच्छे सुचालक का प्रतिरोध होता है, तो अच्छे सुचालक का अब केवल हम आंसर बताते चलते हैं, ठीक है, आंसर यहाँ पे आप बताते चलेंगे। अच्छे सुचालक का प्रतिरोध क्या हो जाएगा, किसी निश्चित तापमान पर स्थित रहता है और सुचालक का पदार्थ पर निर्भर रहना। चूँकि इस तरीके से करेंगे तो 500 क्वेश्चन कम से कम दस पाँच दिन लग जाएगा, इसीलिए थोड़ा सा स्पीड में चलते हैं, केवल आंसर बोलते चलते हैं, आपका यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। जहाँ पे होगा लिखने वाला वहाँ पे हम लिख देंगे, नहीं लिखने वाला होगा तो बोलते चलेंगे। अब बताना है 155 नंबर, आप लोग जवाब भी देते चलिएगा, वीडियो को रोक रोक के जवाब देते चलिएगा या सुनते चलिए, केवल सुनते चलिए, आपका हो जाएगा। हम जानते हैं कि आप लोग कमेंट करने वाले हैं नहीं, इसलिए सुनते चलिए। यदि दो चालक एक ही दिशा में धारा ले जा रहा है तो क्या होगा, जब दो धारा दो चालक जो है एक ही दिशा में धारा ले जा रहा है तो आपका चालक एक दूसरे को आकर्षित करेगा। घरों में पंखे और लैंप निम्नलिखित में से किससे जुड़ा हुआ रहता है? तो घर में पंखा और लैंप समानांतर क्रम में जोड़ा जाता है, ठीक है, ना कि श्रेणी क्रम में। श्रेणी क्रम में वो भुगजुगनी बॉल होता है, ये जोड़ा जाता है। अब देखिए इस तरीके का तुल्यांकी प्रतिरोध जब भी पूछा जाए तो सबके बीच का तुल्यांकी प्रतिरोध क्या हो जाएगा आपको बताना है। तो सबका बीच का हो जाएगा आर बाई टू हो जाएगा। सबको पहले जो श्रेणी क्रम है उसको जोड़ लीजिए, समानांतर क्रम में उसको जोड़ लीजिए और फिर सबको फाइनली जोड़ लीजिए। आगे देखते हैं, एक स्थिर धारा का स्रोत जो है 10 किलो ओम के कोड पर इतना एम्पियर की धारा सप्लाई कर रहा है। यदि लोड को बदलकर 100 ओम कर दिया जाए तो लोड का धारा का मान वही है। आप यहाँ पे इक्वेशन बन जाएगा, मतलब कि जो जो दिया हुआ है पहले पहले जो कह रहा है उसको निकालिए। पहले 10 किलो ओम दिया हुआ है, एम्पियर दिया हुआ है, आई दिया हुआ है और आपका आर दिया हुआ है, वी का मान निकाल लीजिए। उसके बाद फिर यहाँ पे आर दिया हुआ है और लोड पर कितनी धारा होगी यहाँ पे निकल जाएगा आपका आंसर। इसका हो जाएगा वन फिफ्टी एट का आंसर क्या हो जाएगा आपका हो जाएगा चालीस एम्पियर। आगे देखिए पाँच पाँच ओम के दो प्रतिरोधों को समानांतर क्रम में जोड़ दिया जाए तो क्या होगा, तो समानांतर क्रम में जोड़ दिया जाए तो अढ़ाई ओम आपका यहाँ पे समतुल्य प्रतिरोध हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए साठ नंबर प्रश्न आपके सामने है, दो ओम प्रतिरोध के कोई धारा प्रवाहित होती है तो समतुल्य प्रतिरोध क्या हो जाएगा। यहाँ पे समतुल्य प्रतिरोध का मान आपसे पूछ रहा है तो समतुल्य प्रतिरोध क्या हो जाएगा, यहाँ पे आप जब फाइंड कीजिएगा तो आपका दस ओम आ जाएगा। कितना आ जाएगा, दस ओम आ जाएगा। अब देखिए कुलम्ब के नियम में दो बिंदु आवेशों के बीच का बल अनुपाती क्या होता है, तो बल अनुपाती क्या हो जाएगा आपका, ध्यान से देखिएगा तो आवेशों के गुणनफल का बल अनुपाती होता है। किस किसका होता है, आवेशों के गुणनफल के बल का, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। किसी धातु के तार के विद्युत का प्रवाह किसके कारण होगा, इलेक्ट्रॉन के कारण। हम लोग जानते ही हैं किसके कारण होता है, इलेक्ट्रॉन के कारण। एक विद्युत तापक जो है एक मिनट में 320 जूल तथा एक चार ओम, ओम प्रतिरोधक को आपूर्ति करता है, तब एक में स्थिर धारा प्रवाह क्या हो जाएगा, तो ए में स्थिर धारा प्रवाह क्या हो जाएगा, तो आपका 1.2 हो जाएगा धारा, 1.2 एम्पियर, ठीक है। देखिए अब ये तीन समान श्रेणी क्रम में दिया है तो यहाँ टोटल are का मान कितना हो जाएगा, आर का मान आपका 20 हो जाएगा और बीस सौ बटा बीस करिएगा तो पाँच एम्पियर आ जाएगा आई का मान, ठीक है। यहाँ देखिए ये किरचॉफ्स नियम का पहला रूल है, जो आ रहा है धारा छः आ रहा है, नौ आ रहा है तो नौ छः पंद्रह, आ जा रहा है केवल तीन, ठीक है। तो पंद्रह में तीन घट गया तो बारह, आपका बारह एम्पियर और जाना चाहिए। पैंसठ का क्या हो जाएगा, डी आंसर हो जाएगा। एक स्थिर विद्युत आवेश उत्पन्न करता है, एक स्थिर विद्युत आवेश हमेशा जो उत्पन्न करेगा केवल विद्युतीय क्षेत्र उत्पन्न करेगा। अब क्या क्या उत्पन्न करेगा, विद्युतीय क्षेत्र। परिपथ का गुण जो निम्न जो विद्युतीय ऊर्जा को ताप में बदलकर कहलाता है, क्या कहलाएगा वो बताना है आपको, तो वो कहलाएगा प्रतिरोध, ठीक है। अब किसी चालक में विद्युत धारा के प्रवाह का कारण क्या होता है, तो देखिए ध्यान से, किसी चालक में विद्युत धारा के प्रवाह का कारण क्या होता है, इलेक्ट्रॉन होता है, ठीक है। अब इसमें इलेक्ट्रॉन तो दिया नहीं हुआ है तो इसमें क्या हो जाएगा, तो विद्युत विद्युतीय विभव में अंतर। अब देखिए चालक के नेटवर्क में धारा के प्रवाह को समझने हेतु व्यवहार किया जाता है, किसका व्यवहार किया जाता है आपसे पूछा जा रहा है, किरचॉफ्स के नियम का प्रवाह किया मतलब व्यवहार किया जाता है। धातु का ताप बढ़ने से उसका प्रतिरोध क्या होता है, देखिए जैसे ही ताप बढ़ेगा ना तो उसका प्रतिरोध क्या हो जाएगा, तो बढ़ जाएगा। अब देखिए किसी व्यक्ति को सुरक्षित रहने के लिए कितना विद्युत धारा उपयुक्त होता है, कितना विद्युत धारा उपयुक्त होता है ये आपसे पूछ रहा है, ठीक है। आ, कितना विद्युत धारा उपयुक्त होता है, आ, हम लोग ऐसा जस्ट पहले थे यहाँ पे देखिए चार एम्पियर कितना होता है आपको बताना है, नौ एम मिली एम्पियर हो जाएगा, कितना हो जाएगा, नौ मिली एम्पियर। ह्यूमन बॉडी का प्रतिरोधी लगभग कितना होता है, तो देखिए वो साढ़े सात सौ प्लस होता है, कितना होता है, साढ़े सात सौ प्लस यानी एक हज़ार ओम के आसपास होता है, ठीक है। आगे देखते हैं, साढ़े सात सौ से पंद्रह सौ के बीच में होगा। तो दो, अब अगला क्वेश्चन है, बीस ओम के तीन प्रतिरोध को प्रतिरोध को जोड़कर एक त्रिभुज बनाया गया है, ठीक है। अब इसके किन, किस दो छोरों पर कुल प्रतिरोध क्या होगा, मतलब किसी भी दो छोरों पर कुल प्रतिरोध आपसे पूछ रहा है, ठीक है। तो टोटल प्रतिरोध क्या हो जाएगा, तो वो हो जाएगा आपका समानांतर क्रम में जोड़ दीजिएगा तो आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं, दस ओम का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, चालीस बाई तीन हो जाएगा ओम। अब देखिए दस ओम के चार प्रतिरोध को वर्ग बनाया गया है, देखिए दो समानांतर क्रम हो जाएगा, दो श्रेणी क्रम हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे इसको फाइंड कीजिएगा तो आपका आ जाएगा आपका पंद्रह बटा दो ओम आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए कौन सा गलत है, पी बराबर आई स्क्वायर आर ये गलत है या सही है बताना है, ये सही है। पी बराबर वी आई भी सही है, पी बराबर we square bar I R सही है, पी बराबर आई स्क्वायर बाई are गलत है। निम्नलिखित में से कौन सा सही है बताना है। देखिए मिली एम्पियर माइक्रो एम्पियर कौन सा सही आपको ये पूछ रहा है, तो आपका कौन सा सही है, तो देखिए माइक्रो एम्पियर से बड़ा होगा मिली एम्पियर हो जाएगा, ये सही है, बाकी सब गलत है, ठीक है। दो किलो ओम का मान कितना होता है, तो देखिए दो किलो ओम का मतलब दो हज़ार, दो किलो ओम का मान कितना हो जाएगा, दो हज़ार ओम हो जाएगा। कांच की छड़ को जब सिलंक, सिल्क के कपड़े से रगड़ा जाता है तब किस किस्म की धातु पैदा होती है, तो किस किस्म की धातु पैदा होगी, स्थैतिक विद्युत वो उत्पन्न होगा। अब किसी वोल्टेज सोर्स से कई लैंप समानांतर क्रम में लगे हुए हैं, तो यदि एक लैंप जल जाए तो अन्य लैंप समानांतर क्रम में है तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है, अधिक रोशनी देने लगेगा। कैसा हो जाएगा, अधिक रोशनी देने लगेगा, कि प्रभावित नहीं होगा, कोई प्रभावित नहीं होगा, ठीक है। जल भी जाए तो कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, जितना से जल रहा है उतना ही से देगा, थोड़ा सा वोल्टेज उसका बढ़ जाता है। अब आगे देखते हैं, अगला प्रश्न है छः वोल्ट और एक दशमलव दो एम्पियर की धारा, ये देखिए बन जाएगा कि नहीं, आर का मान निकालना है आपका, इसका आंसर हो जाएगा आपका पाँच एम ओम हो जाएगा। आंसर बता देते हैं कि आप लोग क्वेश्चन बनाएगा आंसर बन जाएगा, ठीक है। अब किसी तार में पाँच सेकंड के लिए ये देखिए ये भी प्रश्न बन जाएगा, इसका भी आंसर हम बता देते हैं, ठीक है, तीस जूल हो जाएगा। अब देखिए तीन सेकेंड के लिए किसी, देखिए इस बुक में केवल यही किया गया है इस पीडीएफ में कि बार बार क्वेश्चन को इस तरीके से डाला गया है कि अब एक बार पाँच सौ क्वेश्चन का प्रैक्टिस कर लीजिए, इलेक्ट्रिसिटी में कभी भी नहीं फंसिएगा। तीन सेकंड में किसी तार से होकर तीस कूलम का आवेश प्रवाहित होता है तो तार में प्रवाहित धारा का मान आपसे पूछा जा रहा है, कितना हो जाएगा धारा का मान, आप लोग कमेंट कीजिए, ठीक है, कितना हो जाएगा, तो हो जाएगा दस एम्पियर हो जाएगा। अब देखिए ये भी प्रश्न आपका न्यूमेरिकल है, पचास वाट के दस बल्बों को यदि प्रतिदिन दस घंटे चलाया जाए तो तीस दिन के में कितने किलोवाट विद्युत ऊर्जा की खपत हो जाएगी, ये भी बना लीजिएगा, बहुत ईजी सवाल है। तो आपका हो जाएगा एक सौ पचास। आगे चलते हैं, पाँच मिली एम एच हो जाएगा, four point three M H है और zero point six M H के तीन प्रेरक जो है समानांतर क्रम में लगे हैं। टोटल प्रेरक का समानांतर क्रम में जैसे ही लग जाए तो वन बट्टा करके आप बना लीजिएगा, ठीक है। तो आपका zero point six M H से कम आपका ये आ जाएगा, ठीक है। प्रेरक क्या हो जाएगा, zero point six M M से एम एच से कम हो जाएगा। आगे देखते हैं, प्रतिरोध का यथार्थ मान मापने के लिए निम्नलिखित किस विधि का प्रयोग प्रयोग किया जाता है, किसका प्रयोग किया जाएगा, व्हीटस्टोन ब्रिज का। लेंज का नियम के संरक्षण किस मतलब लेंज के नियम से निम्नलिखित में से किसका संरक्षण वो बताता बताता है, तो ऊर्जा का संरक्षण। लेंज का नियम ऊर्जा के संरक्षण से संबंधित है। तीन फेज चार तार सिस्टम के लिए न्यूट्रल तार का रंग कैसा होता है, तीन फेज चार तार सिस्टम के लिए तो कैसा हो जाएगा? वो आपका काला हो जाता है। कैसा हो जाता है? काला हो जाता है। उच्च वोल्टेज ट्रांसमिशन लाइन के लिए ऊपर का चालक होता है। ऊपर का चालक कैसा हो जाएगा? तो अर्ध चालक हो जाएगा। अत्यधिक प्रतिरोधक जो पदार्थ, अत्यधिक प्रतिरोधक पदार्थ किसके लिए तापन तत्व को के लिए चुना जाता है, किसके लिए चुना जाएगा ये आपसे पूछा जा रहा है, तो वो हो जाएगा आपका तापन तत्व की अवधि या आयु बढ़ाने के लिए, ऑप्शन नंबर बी। अब देखिए एक्स वन और एक्स टू के बीच प्रतिरोध का मान क्या होगा? एक्स वन और एक्स टू के बीच प्रतिरोध का जो मान होता है वो होता है आपका शून्य होता है, ठीक है। यहाँ पे जो इक्वेशन दिया गया है इसके बीच शून्य हो जाएगा प्रतिरोध का मान। आगे देखते हैं पदार्थ में चालन नहीं होगा। पदार्थ में चालन कब नहीं होगा? जब समान विद्युतीय बल्ब के विद्युतीय बल्ब बल जो होगा आ, के तार में हो, मतलब समान विद्युतीय बल्ब क्या हो, तार में हो। आगे देखते हैं 200 वोल्ट और 100 वाट के लैंप को अगर 100 वोल्ट धारा पर प्रदान की जा रही है तो यह किस लैंप के समान होगा बताइए। किस लैंप के समान ये धारा प्रवाहित की जा रही है? 25 वाट के, ठीक है, यहाँ पे निकाल लीजिएगा। किसकी चालकता अधिकतम होती है? तो सबसे ज़्यादा किसकी चालकता अधिकतम होती है? तो वो आयन की चालकता क्या होती है? अधिकतम होती है। एक विद्युतीय तापक संवहन कमरे में उपयोग की जाने वाली गर्म आ, मतलब गर्म आ, की पद्धति कौन सी है? जो गर्म करने वाली वो पद्धति का नाम क्या है बताना है, तो प्रतिरोध तापन पद्धति उसे कहते हैं। किरचॉफ्स का वोल्टेज नियम किससे संबंधित रखता है? तो किरचॉफ्स का जो वोल्टेज नियम होता है I R drop और बैटरी के विद्युत वाहक बल दोनों के बीच संबंध रखता है, दोनों से। दिष्ट धारा के मामले में क्या हो जाएगा? तो दिष्ट धारा केवल जो है एक ही दिशा में प्रवाहित होती है। किसमें? एक ही दिशा में प्रवाहित होगी। निम्नलिखित में से किस तरह किस प्रतिरोधक का साइज अधिकतम होता है बताना है। किस प्रतिरोधक का साइज जो है अधिकतम होगा तो आप लोग बताइए किसका हो जाएगा? तो 10 मेगा ओम का आपका साइज जो है अधिकतम हो जाएगा, ठीक है। आगे चलते हैं, आदर्श करंट सोर्स क्या होता है? तो आदर्श करंट सोर्स होता है आंतरिक चालकता शून्य होती है, ठीक है। आगे देखिए निम्नलिखित में से किस बल्ब का प्रतिरोध जो है सबसे कम होगा? किस बल्ब का प्रतिरोध सबसे कम होता है? तो इसमें 115 वोल्ट और 100 वाट का बल्ब लगा हुआ है, उसका प्रतिरोध कम हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए 100 मिलियन ओम निम्न में से किसके बराबर होता है? 100 मिलियन ओम, 100 मिलियन ओम किसके बराबर हो जाएगा? तो 10, ये ऑप्शन नंबर है 10 एम ओम के बराबर, यानी कि 10 मिली ओम के बराबर हो जाएगा। मिलियन ओम 10 मिलियन, 100 नहीं है, 10 मिलियन ओम 10 एम ओम के बराबर हो जाएगा। पैरावैद्युत क्या है? पैरावैद्युत एक प्रकार का विद्युत रोधी पदार्थ है। संधारित्र लगाने का सबसे उपयुक्त स्थान कहाँ होता है? तो प्रेरक भार के टर्मिनलों पर होता है। आईएस कोड के अनुसार अर्थिंग तार का रंग कैसा होता है? तो आईएस कोड के अनुसार अर्थिंग का रंग हरा होता है। बीआईएस का मतलब क्या होता है? ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड हो जाएगा। आगे देखते हैं, जब लोड प्रतिरोधक प्रतिरोध स्रोत प्रतिरोध के बराबर है तो निम्न में से कौन सा अधिकतम हो जाएगा बताना है। तो कौन सा अधिकतम हो जाएगा आपका? शक्ति अधिकतम हो जाएगा। I S I E नियम के अनुसार कौन, मतलब आई नियम के अनुसार डैश के लिए किसके लिए है आई नियम बताइए? सुरक्षा के लिए भी है, अच्छा पावर जनरेशन के लिए भी है। अगर वोल्ट मीटर एसी लाइन से जोड़ दिया गया तो कनेक्शन सार्थक होगा, तो कनेक्शन कैसा हो जाएगा ये आपसे पूछा जा रहा है, तो पैरेलल हो जाएगा, ठीक है। कैसा हो जाएगा? पैरेलल हो जाएगा। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न है कि किस प्रकार का प्रतिरोधक वोल्ट वोल्टता पर निर्भर करता है?
किस प्रकार का करेगा? तो वैरिस्टर वाला करेगा। नीचे दिए गए विकल्प में से विद्युत विभव की सही चुनना है। विद्युत विभव की यहाँ पे कौन सा हो जाएगा आपसे पूछा जा रहा है, तो वोल्ट हो जाएगा। विद्युत विभव को वोल्ट से दर्शाते हैं। शुष्क प्रति परिस्थितियों में मानव शरीर का प्रतिरोध क्या होता है? जब सूखा हुआ है तो उसमें उस, उसका प्रतिरोध क्या होता है? तो दस मतलब एक लाख ओम जितना उच्च हो सकता है, ठीक है। एक बैटरी को बीस ओम के प्रतिरोध से जोड़ा जाता है। यदि जीरो पॉइंट सात पाँच एम्पियर का करंट पैदा होता है तो बैटरी का विद्युत वाहक बल बताना है, तो बैटरी का विद्युत वाहक बल पंद्रह वोल्ट होता है। किरचॉफ्स का कौन सा नियम नोड या जंक्शन का विश्लेषण के लिए लागू होता है? कौन सा नियम होता है? के सी एल नियम होता है। क्या कौन सा नियम? के सी एल, याद रखिएगा, के सी एल नियम लागू होता है। चालक का प्रतिरोध किस पर निर्भर नहीं होता है? तो चालक का जो प्रतिरोध होता है वो विद्युत वाहक बल ई एम पर निर्भर नहीं करता है। बारह वोल्ट से तीन दशमलव छः एम ए से धारा प्रवाहित को, मतलब इतना धारा हो रहा है उसे प्रवाहित, तो कितना प्रतिरोध की आवश्यकता होगी? तो हम बता भी दिए हैं, ठीक है। इसको क्या कर दीजिएगा, आप भाग दे दीजिएगा, आपका आ जाएगा, ठीक है। इतना धारा का मान नीचे और भी का मान ऊपर, तो आर का मान आपका निकल जाएगा तीन दशमलव तीन किलो ओम हो जाएगा। विद्युत विद्युत ऊर्जा का वाणिज्यिक इकाई क्या होता है? तो के डब्ल्यू एच होता है। क्या होता है? K W H. Four P F के दो संधारित्र श्रेणी क्रम में जुड़े हुए, तो कुल संधारित्र क्या हो जाएगा? देखिए श्रेणी क्रम में जुड़े हुए हैं दो, तो चार चार आठ हो जाएगा। श्रेणी क्रम में जुड़ जाता है कैपेसिटर में, ठीक है, संधारित्र में जुड़ जाता है, ठीक है। दो सौ सत्रह नंबर प्रश्न पे आ चुके हैं, ठीक है। सॉरी ये क्या है? फोर पी एफ के दो संधारित्र श्रेणी क्रम में जुड़े हुए, अच्छा श्रेणी क्रम में जुड़े हुए हैं तो one by four plus one by four हो जाएगा। समानांतर क्रम में जुड़े रहते हैं तो चार चार आठ हो जाता है, लेकिन श्रेणी क्रम में है तो उल्टा हो जाए, यहाँ पे उसका उल्टा हो जाता है, तो ये one by four plus one by four क्या हो जाएगा? दो यहाँ पे हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। फैन रेगुलेटर में किस प्रतिरोधक का उपयोग होता है? किसका उपयोग होगा बताइए, किसका उपयोग होता है? तो यूरेका का होता है। विद्युत वाह विद्युत प्रवाह की वह मात्रा जो दर्दनाक बिजली के झटके दे सकती है क्या हो जाएगा? तो वो आपका हो जाएगा पचास मिली एम्पेयर से ज़्यादा होगा तो दर्दनाक झटके दे सकता है। निम्नलिखित में से किरचॉफ्स के धारा के नियम से को पहचानना है आपको, तो पढ़ लीजिए। इसमें एक एक नोड में प्रवेश करने वाली धाराओं का कुल योगफल जाने वाली धाराओं का कुल योगफल के बराबर होगा, ठीक है। यहाँ पे दे दिया गया है आपका एक न्यूमेरिकल है कि एक वोल्टेज 20 ओम वाले आर वन पर 40 वोल्ट और 30 ओम वाले are to पर 60 ओम 60 वोल्ट और 90 ओम वाले आर थ्री पे 180 वोल्ट है, तो I R drop उत्पन्न करेगा। ये सभी सीरीज में लगे हुए हैं, तो इस पर लगाएगा वोल्टेज का मान क्या हो जाएगा? तो क्या हो जाएगा? तो इसका हो जाएगा 280, सबको जोड़ दीजिएगा आ जाएगा। यदि तीन प्रतिरोध समानांतर क्रम में लगे हैं तो कुल प्रतिरोध आर टी कितना हो जाएगा? समानांतर क्रम में जब भी लगे हैं तो आर टी का मान कितना हो जाएगा समानांतर क्रम में आपको बताना है, आपको कितना हो जाएगा। तो R T is equal to one by, ये देखिए सही इक्वेशन दिया गया है, ए वाला ऑप्शन नंबर सही है। एक बी ओ टी निम्नलिखित में से किसके बराबर होगा? बी ओ टी किसके बराबर हो जाएगा? तो आपका हो जाएगा एक हज़ार वाट के बराबर हो जाएगा। किसके बराबर? एक हज़ार वाट। कौन सा शब्द विद्युत रोधन की पराधुतिक शक्ति है, डाई इलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ को बताता है, तो कौन सा बताएगा? तो ब्रेक डाउन वोल्टेज। जब भी ब्रेक डाउन होता है तो डाई इलेक्ट्रिक डाई इलेक्ट्रिसिटी आपका स्ट्रेंथ इसको बताएगा।
ठीक है दोस्त, सामान्य उम्र और सामान्य स्वस्थ वाले व्यक्ति के शरीर का प्रतिरोध कितना होता है आपको पूछ रहा है आपसे, तो कितना होता है? तो एक किलो ओम के बराबर हो जाता है, यानी एक हज़ार आपका ओम होता है। तो समानांतर संयोजन में कुल प्रतिरोध क्या होता है? समानांतर संयोजन में कुल प्रतिरोध क्या होता है आपका बताना है, तो उस समय कुल प्रतिरोध घट जाता है, श्रेणी क्रम में बढ़ जाएगा। और प्रतिरोध की किसी तार को खींच करके उसकी लंबाई के मूल के मान का एन गुना कर दिया जाए तो उसका नया प्रतिरोध क्या हो जाएगा? तो उसका नया प्रतिरोध हो जाएगा एन स्क्वायर are हो जाएगा, आर बराबर एन स्क्वायर are, ये फार्मूला होता है, याद रखिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा इंसुलेटिंग पदार्थ है आपसे पूछ रहा है, तो पेपर एक इंसुलेटिंग पदार्थ है। कौन सा निम्न गुण के कारण इसके तारों को का प्रयोग कनेक्टिंग तारों के रूप में किया जाता है आपसे पूछ रहा है, तो हो जाएगा निम्न वैद्युत प्रतिरोध। किसी कुंडली का कुंडलन प्रतिरोध निम्न द्वारा बढ़ाया जा सकता है, किसके द्वारा बढ़ाया जा सकता है? तो आपका फेरों की संख्या बदल करके पतले तारों का प्रयोग करके आप बढ़ा सकते हैं। इसी परिपथ में धारा की दिशा क्या होती है? तो एसी परिपथ में जो धारा की दिशा हो जाएगी एक ही दिशा में हो सकता है और नहीं भी हो सकता है, ठीक है। आगे देखते हैं, यहाँ पे ये दिया हुआ है तो आप बना लीजिएगा इसे समानांतर क्रम में जोड़ करके बाद में श्रेणी क्रम में जोड़ के बना लीजिएगा, ठीक है। दो सौ इकतीस का आंसर हो जाएगा आपका एक ओम हो जाएगा। आगे देखते हैं दो सौ बत्तीस नंबर प्रश्न है आपके सामने कि उच्च प्रतिरोध और निम्न प्रतिरोध पाने के लिए बैटरी को किस क्रम में जोड़ना चाहिए। देखिए उच्च प्रतिरोध और निम्न धारा पाने के लिए बैटरी को आप किसमें जोड़ दीजिएगा, श्रेणी क्रम में जोड़ दीजिएगा। अब आगे देखते हैं दो दशमलव दो किलो वाट व दो सौ बीस वोल्ट वाले हीटर का प्रतिरोध कितना हो जाएगा, आर बराबर क्या हो जाता है, भी बटा आई हो जाता है, ठीक है। तो इसका हो जाएगा आपके कितना, बाईस ओम हो जाएगा, ठीक है। ठीक है दोस्त, कितना हो जाएगा, बाईस ओम हो जाएगा। क्लियर है, आगे चले, चलिए आगे चलते हैं। आगे देखिए किसी बिंदु से एक सेकेंड में अगर इतना इलेक्ट्रॉन प्रवाहित होता है तो धारा का मान बताना है, ठीक है। धारा का मान पूछ रहा है आपसे तो धारा का मान क्या हो जाएगा, तो एक एम्पियर हो जाएगा। प्रतिरोध देखिए, प्रतिरोध में electric current electric circuit symbol आपको बताना है, कौन सा इलेक्ट्रिक सर्किट सिंबल है, ये दोनों तो प्रतिरोध का सिंबल है, ठीक है। तो इलेक्ट्रिक सर्किट का सिग्नल कौन सा हो जाएगा, तो आपका हो जाएगा ये वाला इलेक्ट्रिक सर्किट सिग्नल हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, 235 का ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। आगे देखिए प्रतिरोधक जो है लोड में शक्ति क्षय निम्न में से किसके समानुपाती होता है, तो शक्ति क्षय किसके समानुपाती हो जाएगा, धारा इसके स्क्वायर के समानुपाती हो जाएगा, किसके, धारा के स्क्वायर के। किसी तार की मोटाई किसके मान पर निर्भर करती है, तो किसी उसकी मोटाई जो होती है विद्युत धारा के मान पर निर्भर करती है। तार के इंसुलेशन यानी कि कवर की मोटाई किसके मान पर निर्भर करता है, तो किसके मान पर निर्भर करेगा, तो वो करेगा आपका विभव के मान पे, ठीक है। यदि किसी वैद्युत प्रतिरोध की लंबाई को दोगुनी कर दी जाए तो इसकी प्रतिरोधकता पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा वो पूछ रहा है, तो अपरिवर्तित रहेगा, ठीक है। इलेक्ट्रिक प्रेशर विद्युतीय दबाव किसके समान होता है, तो जो विद्युतीय दबाव होता है वो वोल्टेज के समान होगा। निम्नलिखित में से वेक्टर राशि कौन सी है, तो वेक्टर राशि कौन सी है, विद्युतीय क्षेत्र की तीव्रता वेक्टर राशि है। अब देखते हैं यदि पृथ्वी की त्रिज्या जो है चौंसठ सौ किलोमीटर है तो पृथ्वी की धारिता का मान क्या हो जाएगा, तो पृथ्वी की धारिता का मान आपसे पूछ दिया जाए तो सात सौ ग्यारह माइक्रोफैराड ये माना गया है सबसे, लेकिन अनंत होता है, ऐसे अनंत दिया जाएगा तो अनंत मार दीजिएगा। विद्युत आवेश की विद्युत आवेश प्रवाहित हो सकती है, विद्युत आवेश किसमें प्रवाहित हो सकती है? चालकों के माध्यम से। धातु के तार में विद्युत का प्रवाह होता है। धातु के तार में विद्युत का प्रवाह कैसे होता है? तो इलेक्ट्रॉन के कारण होगा। प्रति इकाई देखिए जो आप पढ़े हैं केवल उसी को रिपीट कर रहे हैं हम लोग, ठीक है। प्रति इकाई तापक्रम में बदलाव पर आगत प्रति संतुलन जो विभवांतर होता है, बदलाव की औसत दर क्या कहलाएगी? तो बदलाव की औसत दर क्या कहलाएगी? उसमें बहाव संवहन कहलाएगी। धारा के तीन प्रमुख प्रभाव है। धारा के तीन प्रमुख क्या है? प्रभाव है, तो वो हो जाएगा उष्मीय, चुंबकीय, रासायनिक। एक संवहन जो है जीरो दशमलव दो एम्पियर की धारा धारिता धारित करता है। एक इलेक्ट्रॉन आवेश one point six into ten to minus nineteen जो है नाइनटीन है, तो तीस सेकेंड में इलेक्ट्रॉन कितना प्रवाहित होगा आपसे ये पूछ रहा है, तो कितना हो जाएगा आपसे ये तीन दशमलव सात पाँच गुने दस के पावर उन्नीस हो जाएगा, ठीक है। क्लियर है दोस्त, आगे चलते हैं। जब एक समान आवेशित गोले के भीतर प्रवेश भीतर प्रवेश करते हैं तो वैद्युत आपसे पूछ रहा है, विभव का मान आपसे पूछ रहा है क्या होता है, वैद्युत विभव का मान क्या हो जाएगा, तो वो आपका उतना ही रहता है जितना कि सतह पर रहता है। जब चालक में एक एम्पियर की धारा प्रवाहित होती है तो प्रति सेकेंड इलेक्ट्रॉन कितना प्रवाहित होगा आपसे पूछ रहा है, तो कितना हो जाएगा six point two five into ten to the power eighteen होता है। अब यहाँ पे मिलान करना है तो देखिए प्रतिरोध का किससे, ओम से हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे मिलान कर लीजिए आप लोग, मिलान करने तो आता ही होगा। उसके बाद विद्युत प्रवाह का एम्पियर हो जाएगा, बल का क्या हो जाएगा, बल का न्यूटन, पावर का आपका वाट हो जाएगा, ठीक है। आगे चलते हैं। एक चार्ज किए हुए खोखले गोले में विभव क्या होता है, तो खोखले गोले में विभव क्या हो जाएगा, बाहरी सतह के क्या हो जाता है बराबर। धारा लिए जा जाने वाले दो समानांतर तारों के बीच की बल किसकी परिभाषा के लिए प्रयोग किया जाता है, किसकी परिभाषा के लिए प्रयोग किया जाएगा बताइए आप लोग, तो वो हो जाएगा एम्पियर के लिए। कितने इलेक्ट्रॉन मिलकर एक माइक्रो एम्पियर विद्युत धारा बनाते हैं बताइए, कितने एम्पियर मिलकर बनाएंगे, तो वो हो जाएगा आपका six point two five into ten to ten ten हो जाएगा, ठीक है। इतना धारा मिल करके बनाता है माइक्रो एम्पियर। आगे देखते हैं, किसी चालक किसी चालक जिसका प्रतिरोध आर है, इसकी लंबाई को दो गुनी कर दिया जाए और क्षेत्रफल आधा कर दिया जाए तो प्रतिरोध का मान बताना है। तो प्रतिरोध का मान क्या हो जाएगा, तो फोर are हो जाएगा। किसी परिमित दूरी का दूरी द्वारा पृथकृत दो आवेश किसमें वृद्धि करते हैं, तो दो आवेश किसमें वृद्धि करेंगे पूछ रहा है, तो विद्युतीय क्षेत्र में। किसी पदार्थ की सापेक्ष विद्युतशीलता सदैव कैसी होती है, तो पदार्थ की विद्युतशीलता सदैव कैसी हो जाएगी, एक हो जाएगी। ईएमएफ आवश्यक होता है, ईएमएफ आवश्यक क्यों होता है आपसे पूछ रहा है, क्या होता है, तो इलेक्ट्रॉन के गतिमान करने के लिए। मानक तापमान और दाब कैसा होता है, तो मानक तापमान और दाब दो सौ तिहत्तर केल्विन या एक एटीएम होता है। एक खोखले गोलीय चालक के भीतर, एक खोखले गोलीय चालक के भीतर क्या होता है, तो क्या होता है, विद्युतीय क्षेत्र क्या होता है, शून्य होता है। क्या होता है, शून्य होता है। पृथ्वी का प्रतिरोध कैसा होता है, पृथ्वी का जो प्रतिरोध होगा अनंत हो जाएगा, कैसा हो जाएगा, शून्य होता है। प्रतिरोध कैसा होता है पृथ्वी का।
शून्य हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए, निम्नलिखित में से किस पदार्थ की प्रतिरोधकता सबसे कम होती है? तो किसकी प्रतिरोधकता? कॉपर की। निम्नलिखित में से किस प्रतिरोध का साइज अधिकतम होगा? तो किसका साइज आपका अधिकतम हो जाएगा? दस ओम और पचास वाट का, ठीक है, अधिकतम हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं, सौ वोल्ट वाले बल्ब का प्रतिरोध पाँच सौ ओम है। प्रत्येक किलोवाट का की ऊर्जा की खपत होने पर यह बल्ब कितने समय तक कार्य करेगा? तो कितने समय तक कार्य करेगा? ये आपका लगभग पचास घंटे तक काम करेगा। कब, कितने घंटे तक? पचास घंटे तक। आगे देखना है, ये समानांतर में संबंधित दो ऐसे लैंप जो 240 वोल्ट के सोर्स से जुड़े हुए हैं, तो प्रत्येक लैंप पर वोल्टेज यानी भी का मान बताना है कि प्रत्येक पर कितना होगा, ठीक है। तो आपका 240 वोल्ट प्रत्येक पर निकलेगा। आगे देखिए, धारा प्रवाह के परंपरागत सिद्धांत के अनुसार धारा प्रवाहित होती है। धारा कैसे प्रवाहित होगी? तो आपका धनात्मक से ऋणात्मक की ओर। टेक्नीशियन ए कहता है कि वोल्टेज मापने के लिए वोल्टमीटर के श्रेणी में लाया, लगाया जाता है। टेक्नीशियन बी कहता है कि समानांतर क्रम में कौन सही है? बताइए, टेक्नीशियन ए और टेक्नीशियन बी कौन सही है आपको पूछा जा रहा है, तो टेक्नीशियन बी सही है, समानांतर क्रम में लगाइए। आदर्श सोर्स जो होता है, आदर्श धारा स्रोत में शून्य होता है। क्या शून्य होता है आपसे पूछा जा रहा है, तो वो होता है आंतरिक चालकता शून्य होती है। स्थैतिक विद्युत निम्नलिखित उत्पन्न करते हैं। स्थैतिक विद्युत क्या उत्पन्न करते हैं? तो आपका घर्षण और प्रेरण दोनों उत्पन्न करेंगे। विद्युत आवेशों के बीच बल के लिए कूलम्ब नियम के लगभग किससे मिलता जुलता है? तो कूलम्ब का नियम जो होता है न्यूटन के गुरुत्वाकर्षण सिद्धांत से मिलता जुलता है। एक विद्युत परिपथ में दो पावर पॉइंटों के बीच एक इकाई जो है धनात्मक आवेश के विचलन में किए गए कार्य की माप होती है, तो वो आपकी विभवांतर हो जाएगी। जब धारा आई और समय टी है तो प्रतिरोध आर से गुजरने वाली गुजरती है, तब प्रयुक्त विद्युत ऊर्जा निम्नलिखित में से किसके बराबर हो जाएगी? तो किसके बराबर हो जाएगी पूछ रहा है, तो आई स्क्वायर I T के बराबर, ठीक है। एच बराबर आई स्क्वायर I T याद रखिएगा। एक अश्व शक्ति सात सौ छियालीस वाट होता है। एक किलो कैलोरी निम्नलिखित में से किसके बराबर होगा? तो हो जाएगा इकतालीस सौ सतासी जूल के बराबर। परिपथ में इलेक्ट्रॉन के प्रवाह निम्नलिखित में से क्या बनाएगा? तो आपका क्या बनाएगा? वो विद्युत धारा बनाएगा। पाँच एम्पियर का इलेक्ट्रिक करंट किसके बराबर होगा? पाँच एम्पियर का जो इलेक्ट्रिक करंट होता है वो पाँच कूलम्ब पर सेकंड के बराबर। वैद्युत चालकता की यूनिट क्या होती है? आप लोग को याद भी होगा, महो महोमीटर होती है, महो पर मीटर होती है, ठीक है। आगे देखिए, धारा आई वोल्टेज इसका संबंध भी बराबर क्या होता है? I R होता है। भी बराबर क्या होता है? I R हो जाएगा। आगे देखिए, दो सौ अठहत्तर नंबर है, विद्युत की एक विद्युत की एक यूनिट निम्नलिखित में से किसके बराबर होगी? आपसे ये पूछ रहा है, तो किसके बराबर हो जाएगा बताइए दोस्त। तो आपका हो जाएगा ये एक किलोवाट के बराबर, एक के डब्ल्यू एच का। प्रतिरोधों के समानांतर जोड़ों के सिरों पर विभवांतर होता है। सिरों पर जो विभवांतर होगा वो कैसा होता है? तो समान होता है। किसी अनावेशित पिंडों को निम्नलिखित में से किसके माध्यम से आवेशित नहीं किया जा सकता है? तो नहीं किया जा सकता है, अपने अक्ष पर घूर्णन करके उसे आवेशित नहीं कर सकते। किसी अणु का भार किसमें मतलब माना गया है? किसी अणु के भार को आप लोग न्यूट्रॉन एवं प्रोटॉनों के भार में मापा जाता है। एक कूलम्ब बराबर होता है क्या होता है? एक कूलम्ब बराबर क्या होता है? एक एम्पियर सेकेंड होता है। क्या होता है? एक एम्पियर सेकेंड होता है। आगे देखिए, आवृत्ति किसका अनुपातिक होता है? तो आवृत्ति देखिए किसका अनुपातिक हो जाएगा? आपका प्रेरकीय प्रतिघात का क्या हो जाता है? अनुपातिक। विद्युत धारा प्रवाह के लिए तैयार किया गया बंद एवं पूर्ण मार्ग क्या कहलाएगा? तो आपका कहलाएगा परिपथ कहलाएगा। यदि विद्युत आवेशित दो वस्तुओं को एक तार मोड़ दिया जाए, मतलब एक तार से मोड़ दिया जाए, तो विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होगी। यदि विद्युत धारा प्रवाहित क्यों नहीं होगी? दोनों का विभव समान हो। या प्रतिरोध के वर्ण कोड में लाल रंग का कौन सा मान दिया गया है? तो लाल रंग के लिए कौन सा मान दिया गया आपसे पूछा जा रहा है, तो छः दिया गया है। निम्नलिखित में से कौन सी सदिश राशि है? सदिश राशि कौन सी हो जाएगी? वैद्युत क्षेत्र हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा प्रतिरोध भौतिक रूप से भौतिक रूप से आकार में बहुत बड़ा होगा? कौन सा हो जाएगा? आपका सौ ओम और पचास वाट हो जाएगा। जब दो आवेशित चालकों को जोड़ा जाता है तो आवेश का प्रवाह नहीं होगा। क्यों आवेश का प्रवाह नहीं होगा आपसे पूछ रहा है? क्योंकि विभव समान होगा। दोबारा क्वेश्चन रिपीट कर रहा गया है ना, बहुत ऐसे क्वेश्चन है जो दोबारा मिलेंगे। एक टेस्ला का मान क्या होता है? तो एक टेस्ला का जो मान होता है दस के पावर चार गॉस के बराबर होता है, ठीक है। यदि किसी विद्युत बल्ब में धारा जो है आठ परसेंट बढ़ा दी जाए तो उसका सामर्थ्य पावर कितने परसेंट बढ़ जाएगी? तो पावर भी आठ परसेंट बढ़ जाएगी। आइंस्टीन का ई बराबर एम सी स्क्वायर। किसी भी सामग्री की विशिष्ट प्रतिरोधकता किससे मापते हैं? तो विशिष्ट जो प्रतिरोधक ओम मीटर से। प्रतिरोधक के अंतर्राष्ट्रीय रंग कोड के अनुसार बैंगनी रंग का निम्नलिखित में से कोड कौन सा हो जाएगा? तो बैंगनी रंग के लिए सात कोड होता है, ठीक है। कार्बन प्रतिरोधक की पावर पावर जो रेंजिंग रेंज कितना होता है? पावर रेंजिंग रेंजिंग रेंज कितना हो जाएगा? रेटिंग रेंज तो आपका कितना हो जाएगा? एक बटा आठ वाट से दो वाट तक। नारंगी, लाल और भूरा तथा स्वर्णिम बैंड के लिए ये हम बोले थे कि इसको प्रॉपर एक वीडियो बना के समझा देंगे, तो इसके लिए आप केवल आंसर याद आंसर देख लीजिए। तीन सौ बीस वो कलर कोडिंग के अनुसार तीन सौ बीस ohm plus mine plus minus पाँच परसेंट। पाँच एम्पियर का देखिए आठ सौ वाट से कम में अनुमानित अधिकतम प्रकाश बिंदुओं की संख्या कितनी है? देखिए कितनी है तो दस दस बिंदु हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं कितना हो जाएगा, दस बिंदु, हाँ दस बिंदु हो जाएगा। यदि धारा आई और वोल्टेज भी है तो पी बराबर क्या होता है, we by आई होगा। पी बराबर क्या होता है, we by आई या we square by आई होता है, क्या होगा आ, आपका क्या हो जाएगा, वी आई हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं आई जी आई जी ओम यानी कि आई जी ओम किसके बराबर होगा? देखिए आई जी ओम जो होता है किसके बराबर होता है, तो वो दस के पावर नौ ओम के बराबर होता है। पचास हर्ट्ज की आपूर्ति के से संबंधित अवधि है कौन सा है, पचास ओम से, पचास हर्ट्ज से, तो आपका देखिए कौन सा हो जाएगा, बीस मिली सेकेंड। कितना, बीस मिली सेकेंड। आवेशित परमाणु क्या कहलाता है, तो आवेशित जो परमाणु होगा वो आयन कहलाएगा। निम्न में से कौन सी सबसे अधिक भारी है, सबसे अधिक भारी कौन सा है, तो आपका हो जाएगा अणु सबसे अधिक भारी है। सामग्री जिनका प्रतिरोध गुणांक शून्य तापमान है वो क्या कहलाएगा, वो कहलाएगा मैग्नीन। मैग्नीन का प्रतिरोध गुणांक शून्य होता है। आगे देखते हैं कांस्टेंट में शामिल होता है, कांस्टेंट में कौन सा शामिल होगा, तो वह होगा तांबा और निकेल, ठीक है। कांस्टेंट में कौन सा शामिल होगा, तांबा और निकेल। एक आदर्श धारा सोर्स में होना चाहिए, आदर्श धारा सोर्स में अनंत आंतरिक प्रतिरोध होना चाहिए। ओम का नियम निम्न में से किसके किसके बीच संबंध से जुड़ा हुआ है, ठीक है, तो धारा और वोल्टेज के संबंध से जुड़ा हुआ है, ठीक है।
आगे देखिए, तीस इंच प्लाज्मा रंगीन टीवी में सामान्यतः बिजली की खपत कितनी होनी चाहिए? तो आपका डेढ़ सौ वाट होना चाहिए। कितनी होनी चाहिए? डेढ़ सौ वाट। एक वोल्ट निम्न जैसा ही होता है। एक वोल्ट इज इक्वल टू क्या होता है? एक वोल्ट इज इक्वल टू क्या होता है? एक जूल पर कूलम्ब होता है। निम्नलिखित में से कौन सा विद्युत धारा का सुचालक है? बालू, प्लास्टिक, नल का पानी या कांच? क्या हो जाएगा आप लोग बताइए? नल का पानी हो जाएगा, ठीक है। दो वैद्युत संपर्कों के बीच स्पार्किंग को हटाने के लिए निम्नलिखित में से निर्दिष्ट दिया जाता है। क्या निर्दिष्ट दिया जाता है? संपर्कों के साथ समानांतर क्रम में कैपेसिटर को जोड़ा जाता है। एसी परिपथ में धारा की दिशा क्या होती है? देखिए, एसी परिपथ में जो धारा की दिशा पल पल में बदलती रहती है एसी में, लेकिन डीसी में समान रहती है। 220 वोल्ट शक्ति लाइन से 60 वोल्ट के बल्ब को समानांतर क्रम में यदि एक बल्ब जल जाए तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, सब बल्ब जलते ही रहेगा, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। अन्य दो बल्ब प्रकाशित रहेंगे। यदि एक चालक में 120 कूलम्ब का आवेश 60 सेकंड के लिए प्रवाहित होता है तो चालक में धारा का मान, धारा का मान भी बटा आई होता है। धारा का मान, धारा का मान आई नहीं यार, आर होता है, ठीक है। यहाँ पे धारा का मान आपसे पूछ रहा है तो आपका क्या हो जाएगा? 120, दो एम्पियर हो जाएगा। कितना एम्पियर हो जाएगा? धारा का मान आई इज इक्वल टू क्या होता है? क्यू बाई टी होता है, तो क्यू 120 है, टी यहाँ पे 60 दिया हुआ है, तो क्यू बाई टी। एक संधारित्र और कुंडली समानांतर में है तो उसे क्या कहते हैं? देखिए फार्मूला याद रहना तो जरूरी होगा, ये तो हम मानते हैं, अनुरूप परि, परिपथ कहेंगे इसे। प्रतिरोध में स्वर्ण कोड के लिए यानी गोल्ड कलर के लिए क्या दर्शाया गया है? पाँच, पाँच परसेंट की सहायता ली गई है। रंगीन टीवी में प्रयुक्त प्रतिरोधक में उल्लेखनीय वर्ण बैंड किस क्रम में जुड़ा हुआ है? पीला, जामुनी, नारंगी और चांदी, ठीक है। तो इसका हो जाएगा आपका सैंतालीस के ओम प्लस माइनस दस परसेंट। निम्नलिखित में से सबसे हल्का कण कौन सा है? आपसे पूछ रहा है सबसे हल्का, तो कौन सा हो जाएगा? इलेक्ट्रॉन। ताम्र तार की प्रतिरोधक कम है यदि डैश ज़्यादा होगा, मतलब कब कम होगा? तो व्यास, किसी भी तार का व्यास बढ़ा दीजिए उसका प्रतिरोध कम हो जाएगा। विभवांतर पूछा जा रहा है तो देखिए श्रेणी क्रम में सबको जोड़ दीजिए और विभवांतर निकाल लीजिए। विभवांतर क्या हो जाएगा? विभवांतर आपका वही हो जाएगा, चौदह, चौदह वोल्ट हो जाएगा, निकाल लीजिएगा, निकल जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं, यदि एक इकाई धनावेश जो है को विद्युत एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में किया गया कार्य पूछ रहा है तो किया गया कार्य क्या हो जाएगा? तो विभवांतर कहलाता है। अगर किसी चालक में, में से बहने वाली धारा को तिगुना कर दिया जाए तो उसमें उत्पन्न धारा जो है अपने प्रारंभिक मान का कितना गुना हो जाएगा? तो आपका हो जाएगा ये नौ गुना हो जाएगा। कितना गुना हो जाएगा? तिगुना कर दिया गया, नौ गुना, दो गुना कर दिया जाए, चार गुना, चार गुना कर दिया जाए, सोलह गुना। एक सेकंड में एक एम्पियर की धारा प्रवाहित करने वाली तार के बहने वाले इलेक्ट्रॉन की संख्या क्या होगी? तो क्या होगी आपका छः पॉइंट दो पाँच गुने दस के पावर अट्ठारह इलेक्ट्रॉन होगा। कूलम्ब प्रति इकाई वोल्ट किसके बराबर होगा? तो आपका हो जाएगा कैपेसिट कैपेसिटेंस के बराबर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी आपका सही है। अब देखिए एक नोड पर पहुंचने वाले धारा का कुल मान तेरह एम्पियर है, ठीक है, तेरह एम्पियर है। अगर नोड से धारा जो है समान प्रतिरोध वाली दो तार से कौन सा हो जाएगा बताना है आपको, तो कौन सा हो जाएगा आपका सिक्स पॉइंट फाइव और सिक्स पॉइंट फाइव के अकॉर्डिंग वो आधा आधा वहाँ बांट दीजिए तेरह को, तो साढ़े छः साढ़े छः।
किसी परिपथ में एक निष्क्रिय अवयव के पार्श्व आने वाली वोल्टेज में डैश कमी, मतलब कमी डैश कहलाती है। कमी जो है क्या कहलाएगी? वो पात कहलाएगी। क्या कहलाएगी? पात। इस चिन्ह को क्या कहते हैं? इस चिन्ह को आप लोग कहते हैं परिवर्तनीय संधारित्र कहेंगे, या परिवर्तित हो रहा है, ठीक है। एक अणु की भार की संख्या क्या होती है? तो एक अणु की भार संख्या प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन की संख्या होती है। धारा प्रवाह जो है सत्यापित करने के लिए न्यूनतम आवश्यकता क्या है? तो धारा प्रवाह के लिए सबसे पहले वोल्टेज स्रोत एवं चालक होना चाहिए। धारा की उपस्थिति का ज्ञात होता है। धारा की उपस्थिति को कैसे आप लोग पहचानते हैं? उत्पन्न प्रभावों से। किसे? उत्पन्न प्रभावों से, या बिजली के झटके से नहीं, उत्पन्न प्रभाव जो उत्पन्न होगा उससे आप लोग करेंगे, ठीक है। छू के मत चेक कर लीजिएगा। धारा के तीन अवयव कौन से हैं? तो देखिए धारा के तीन अवयव ऊष्मीय, चुंबकीय और रासायनिक। ये दोबारा क्वेश्चन रिपीट कर गया। अब विद्युत को न तो क्या किया जा सकता है, न तो देखा जा सकता है, न तो पैदा किया जा सकता है, न ही समाप्त किया जा सकता है। और चार जो है, चार समान सिक्स वोल्ट के लैंप जो श्रृंखला क्रम में जुड़े हुए और चौबीस वोल्ट डीसी से लगा हुआ है, यदि उसमें एक लैंप में आंतरिक प्रतिरोध में शॉर्ट सर्किट हो जाए तो क्या होगा? तो शॉर्ट सर्किट होगा तो कोई लैंप ग्लो नहीं करेगा, सब लैंप बंद हो जाएगा। अब देखिए एक एम्पियर जो है विद्युत धारा को किसको प्रवाह के रूप में परिभाषित किया जाता है? किसको? तो एक कूलम प्रति सेकेंड को। ओम का नियम किस पर लागू नहीं होता है? तो ओम का नियम किस पर लागू नहीं होगा? तो अर्धचालक पर नाम लागू नहीं होता है। एक मिली वाट शक्ति किसके बराबर होता है? तो आपका एक बटा एक हज़ार वाट के बराबर होता है। यहाँ पे देखिए इस तरीके का फिगर सब में पूछा जाता है। विद्युत धारा का ओम से संबंध यानी आई और ओम का संबंध पूछा जा रहा है। तो देखिए क्या हो जाएगा इसका, पहले वाला देख लीजिए, पहले वाला फिगर आपका हो जाएगा संबंध, ओम के नियम के अनुसार संबंध पहले वाला फिगर हो जाएगा, ठीक है। मतलब पहले वाला फिगर नहीं, यहाँ पे पहले वाला ऑप्शन हो जाएगा और फिगर हो जाएगा दूसरा, ठीक है, यानी कि फिगर नंबर दूसरा हो जाएगा। आगे देखिए आकाश में किसके बीच आवेश के प्रवाह के कारण बिजली चमकती है? तो किसके बीच? तो दो विपरीत आवेशित बादलों के बीच। अगर एक कांच की छड़ और रेशम के कपड़े के टुकड़े को एक साथ रगड़ा जाए तो कांच की छड़ डैश को रेशम के कपड़े में हस्तांतरित कर देगा। किसमें कर देगा? तो वो इलेक्ट्रॉन में हस्तांतरित कर देगा। धनात्मक विद्युत से आवेशित होने वाले आयनों को क्या कहेंगे? तो क्या कहेंगे इसे? तो आप लोग इसे कहेंगे धनायन। द्रव में उत्पन्न स्थैतिक आवेश को हम लोग क्या कहते हैं, उसमें क्या रहता है? तो उसमें आपका क्या रहेगा? उसमें आपका रहेगा द्रव के ऊपरी पृष्ठ पर रहेगा। कहाँ पे रहेगा? द्रव के ऊपरी पृष्ठ पर रहेगा, ठीक है। आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है, प्रेरण द्वारा आवेश में आवेशित निकाय क्या कहलाता है? तो प्रेरण द्वारा आवेश में आवेशित निकाय का कोई आवेश नहीं होता है, ठीक है। अगर टू प्लस टू क्यू और माइनस फाइव क्यू चार्ज वाले दो चार्ज किए गए पिंडों को आ, सम, आ, क्या लिया जाए, सम, समाप्त मतलब नज़दीक लाया जाए तो कुल ऊर्जा क्या हो जाएगी, ठीक है। कुल ऊर्जा क्या हो जाएगी? तो माइनस थ्री क्यू हो जाएगा, ठीक है। बल की विद्युत रेखा सदैव कहाँ से आरंभ होती है और कहाँ तक जाती है, ठीक है। तो सदैव धनात्मक से ऋणात्मक पर समाप्त होती है, धनात्मक से स्टार्ट होकर ऋणात्मक पर समाप्त। एक इलेक्ट्रॉन का चार्ज आप लोग जानते हैं one point six into ten to the power minus nineteen coulomb होता है। डी प्रोटीन को अन्य प्रोटीन के लिए, प्रोटॉन को अन्य प्रोटॉन के लिए निकट लाए जाने पर क्या होगा? तो लाए जाने पर क्या होगा? स्थिति ऊर्जा में वृद्धि हो जाएगी। कम दूरी पर रखे गए दो बराबर और विपरीत बिंदु आवेशों आवेशों के बीच क्या होता है, क्या बनाते हैं वो लोग, क्या बनाएंगे? तो वो लोग बनाएंगे विद्युत द्विध्रुव बनाएंगे। अब डैश एक स्थिर विद्युत फील्ड के विरुद्ध एक इकाई चार्ज को दो बिंदुओं के बीच स्थानांतरित करने पर क्या होता है, क्या हो जाएगा आपको बताइए? तो वो हो जाएगा वोल्टेज। वोल्टेज क्या होता है? वोल्टेज स्थानांतरित किया जा सकता है। जब कोई विद्युत आवेश बल का अनुभव कर रहा है तो डैश होगा, तो एक क्या हो जाएगा? तो विद्युतीय क्षेत्र उत्पन्न करेगा। एक विद्युतीय क्षेत्र किसका विक्षेपण कर सकता है या निम्नलिखित में से कौन सा विकिरण विद्युतीय क्षेत्र का प्रतिस्थापित किया जा सकता है? तो क्या हो जाएगा आपका, क्या हो जाएगा दोस्तों बताओ? तो हो जाएगा अल्फा कण हो जाएगा। कौन सा कण हो जाएगा? अल्फा, अल्फा कण। पॉइंट चार्ज की वजह से किसी फील्ड के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड का तीव्रता का मान जो है डैश से निर्धारित किया जा सकता है। कैसे निर्धारित किया जा सकता है? तो कूलम्ब के नियम के द्वारा या बिंदु आवेश के कारण जो है क्षेत्र के अंदर विद्युत क्षेत्र तीव्रता का मान कूलम्ब के नियम द्वारा निर्धारित किया जा सकता है। आगे देखते हैं, विद्युत आवेशों के बीच जो है बल हेतु कूलम्ब का नियम डैश से सर्वाधिक समान होगा। किससे सर्वाधिक समान होता है? तो न्यूटन के गुरुत्वाकर्षण नियम से समान होता है। एक कूलम्ब डैश के बराबर होगा। एक कूलम्ब किसके बराबर होगा आपसे पूछा जा रहा है, तो six point two five into ten to the power अट्ठारह इलेक्ट्रॉन। आवेशों के मध्य आकर्षण या प्रतिकर्षण या प्रति, प्रतिकर्षण या आकर्षण का बल किस पर निर्भर करेगा? तो आपका करेगा आवेशों के गुणन पर, आवेशों के मध्य की दूरी पर, आवेशों के पदार्थ के पदार्थ के प्रकार पर, उपरोक्त सभी पर। आगे देखिए, एक बिंदु पर डैश को विद्युतीय क्षेत्र में स्थिर विद्युत बिंदु पर प्रति इकाई धनात्मक आवेश अनुभव किया गया बल के रूप में परिभाषित किया जाता है। ठीक है, तो क्या हो जाएगा? इलेक्ट्रिक तीव्रता हो जाएगा। निम्न में से किसके लिए गॉस का नियम लागू होता है? किसके लिए होता है? तो केवल पॉइंट चार्ज के लिए, अनंत लाइन चार्ज के लिए, चार्ज के अनंत सीट के लिए, यानी कि सभी के लिए हो जाएगा। ठीक है, आगे देखते हैं, गॉस का नियम डैश के लिए लागू होता है। तो गॉस का जो नियम होता है सभी पे लागू हो जाएगा, फील्ड के लिए भी, फील्ड के लिए अनंत चार्ज के, अनंत चार्ज किए गए तार के कारण, फील्ड के लिए पॉइंट चार्ज के कारण भी, एक अनंत चार्ज किए गए लंबे सीधे तार के कारण भी। आगे देखते हैं, निम्न में से एक सदिश राशि कौन सा बताना है। तो सदिश राशि कौन सा हो जाएगा? विद्युत प्रवाह। एक मिनट में 10 ओम करंट प्रवाहित करने वाले सर्किट से होकर कितने कूलम्ब चार्ज प्रवाहित हो सकता है, आपसे ये पूछ रहा है। तो कितना हो सकता है? 600 कूलम्ब हो सकता है। अगर किसी, कितना हो सकता है आपका, आपका कितना हो सकता है? 600 हो सकता है। ठीक है, अग, अगला है कि अगर किसी कंडक्टर में 40 कूलम्ब चार्ज 4 सेकंड से ज़्यादा समय तक प्रवाहित होता है तो करंट का मान क्या हो जाएगा? तो करंट का मान क्या हो जाएगा? 10 एम्पियर हो जाएगा। यदि 1 एम्पियर की धारा किसी लैंप में 100 सेकंड तक प्रवाहित होती है तो उस समय में लैंप में कितना कूलम्ब आवेश प्रवाहित होगा, आपसे ये पूछा जा रहा है। तो 100 कूलम्ब आवेश प्रवाहित होगा। एक संभावित अंतर 12 वोल्ट के साथ दो बिंदुओं पर 2 कूलम्ब के चार्ज को स्थानांतरित करने के लिए कितना काम करना होगा? तो कितना काम करना होगा? 24 जूल। यदि दो आवेशित कणों के बीच दूरी घटाकर मूल दूरी से अधिक कर दी जाए तो उसके बीच का बल क्या हो जाएगा? उसका बीच का बल भी 4 गुना हो जाएगा। दूरी घटेगा तो ये दुगुना हो जाएगा। वायु में और द्विवैद्युत नियतांक के के माध्यम से दो छोटे बिंदु आवेशों के बीच का बल का अनुपात क्या होता है? तो के अनुपात 1 होता है। 660 जूल कार्य करने के लिए 110 वोल्ट के विभवांतर में कितनी बैटरी, मतलब बैटरी द्वारा कितना चार्ज किया जाना चाहिए? तो आपका क्या करना चाहिए, छः कूलम्ब चार्ज किया जाना चाहिए। छः वोल्ट बैटरी के माध्यम से प्रवाहित प्रत्येक कूलम्ब आवेश को कितनी ऊर्जा दी जाती है? कितनी ऊर्जा दी जाती है? तो आपका नौ पॉइंट छः गुने दस के पावर माइनस उन्नीस जूल ऊर्जा दी जाती है। आवेश की विद्युत क्षेत्र प्रबलता क्या कहलाएगा? तो क्या कहलाता है? दूरी के वर्ग के साथ घटती रहती है। स्थैतिक बिजली जो है, बिजली का उत्पादन किसके कारण होता है? तो किसके कारण होगा? आप लोग सब जानते हैं, वो घर्षण के कारण होता है। तत्व के सबसे छोटे कण को क्या कहते हैं? तो आप सब जानते हैं इसको क्या कहते हैं, परमाणु कहते हैं। उड़ते वायुयान में, ठीक है, उड़ते वायुयान में आ, किसके द्वारा उत्पन्न होती है? उड़ते वायुयान द्वारा उत्पन्न ऊर्जा क्या कहलाती है? जो उड़ता वायुयान होता है उसके द्वारा स्थितिज ऊर्जा भी है, उसके पास गतिज ऊर्जा भी है। चल रही ट्रेन में बैठे हुए व्यक्ति में कौन सी ऊर्जा होगी? तो स्थैतिक ऊर्जा भी होगी, गतिज ऊर्जा भी होगी। अब देखिए आज इतना ही रहने देते हैं, 370 क्वेश्चन रहने देते हैं, बाकी बचा 200 समथिंग, 200 क्वेश्चन जो बचा है उसको कल वाले वीडियो में हम आपका कवर कर देंगे, ठीक है। और 500 प्लस, साढ़े पाँच सौ प्लस क्वेश्चन है और साढ़े पाँच सौ प्लस क्वेश्चन कर लीजिएगा तो आपका ये टोटल यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो पाँच सौ इक्यानवे क्वेश्चन है, मोटा मोटी छः सौ प्लस क्वेश्चन है, छः सौ क्वेश्चन के आसपास है, नौ क्वेश्चन कम छः सौ है। तो इसका पीडीएफ हम टेलीग्राम पे डाल दिए हुए हैं, आप जाकर टेलीग्राम से ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। टेलीग्राम से यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं। कल फिर इसका कंप्लीट करा देंगे, उसके बाद अगले चैप्टर की ओर चलेंगे, ठीक है। तो आप लोग डेली ये क्लास करते रहिए। आज के लिए इतना ही रहने देते हैं।